Hello students, welcome to IFAS. चलिए ज्वाइन हो जाइए जल्दी से, चलिए जल्दी से ज्वाइन हो जाइए बच्चों। बहुत ही बढ़िया अपना पीवाईक्यू सेशन चलने वाला है, ठीक है। सी वाई गेट मतलब GATE 2019 का पेपर डिस्कशन होने वाला है, Physical Chemistry का पेपर। चलिए जल्दी से ज्वाइन हो जाइए। चलिए जल्दी से ज्वाइन हो जाइए। GATE 2019 के पेपर में किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे गए थे, क्या उनमें कॉन्सेप्ट था, क्या उनमें लॉजिक्स था, सारे ही क्वेश्चनों को आज हम अच्छे से करने वाले हैं। चलिए बहुत अच्छे, चलिए ज्वाइन हो जाइए बच्चों जल्दी से। बढ़िया, चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही मज़ेदार है, सी वाई GATE 2019 के Physical Chemistry के पेपरों का डिस्कशन। चलिए तो ये है बच्चों आप लोगों के सामने फर्स्ट क्वेश्चन, सबको दिखाई दे रहा है। देखिए इस तरीके से आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन आ चुका है। इस क्वेश्चन को जरा अगर आप ध्यान से रीड करेंगे तो आपको समझ में आएगा। क्वेश्चन सिंपल है और इजी भी है, बट यहाँ पर थोड़ी सी सिली मिस्टेक गेट के एग्ज़ाम में हुई थी गेट वालों से। क्या उन्होंने यहाँ पर देखिए ध्यान से क्या क्वेश्चन पूछा है, पहले क्वेश्चन रीड करेंगे। चलिए जल्दी ज्वाइन हो जाइए। ओके चलिए देखिए बच्चों, incorrect statement about the solid state structure. ध्यान से सुनिए, यहाँ आपसे पूछ रहा है इनकरेक्ट स्टेटमेंट के बारे में, ठीक है। करेक्ट स्टेटमेंट नहीं पूछ रहा है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट के लिए हमें सभी ऑप्शन को एक बार रीड करना ही पड़ेगा। हो सकता है उसमें एक से ज़्यादा करेक्ट ऑप्शन हो, लेकिन हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट ढूंढनी है, ठीक है। तो ध्यान से जरा क्वेश्चन को रीड करेंगे। चलिए तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में आपका पहला ऑप्शन है cation in both solid exhibit coordination number 8, ठीक है। अपने पास कौन कौन से हैं, दो सॉलिड स्टेट स्ट्रक्चर, एक सीजियम क्लोराइड, एक कैल्शियम फ्लोराइड, ठीक है। दो हमारे पास क्रिस्टल स्ट्रक्चर है, इन्हीं के बारे में हमसे पूछ रहा है। चलिए कह रहा है कि कोऑर्डिनेशन नंबर जो है वो 8 आएगा, दोनों ही कैटायन जो भी इन दोनों स्ट्रक्चर्स में प्रेजेंट होंगे। चलिए चेक करेंगे इस बात को। तो देखिए सीजियम क्लोराइड को अगर आप लोगों को पता है, सीजियम क्लोराइड में बच्चों जो क्लोरीन का साइज होता है वो as compare to caesium plus ion से बड़ा होता है, जिसकी वजह से क्लोरीन जो है वो लैटिस पॉइंट्स पे जाता है। इसका मतलब मैं अगर कहूँ तो क्लोरीन जो है बच्चों वो कहाँ पे जाएगा, सभी कॉर्नर्स पे जाएगा।
और सीजियम आयन की बात करें तो सीजियम आयन बच्चों आपका कहाँ पर जाएगा? चलिए ध्यान से बताइए, क्यूबिकल वॉइड में जाता है। और कई बार लोग कह देते हैं क्यूबिकल वॉइड में जाता है, या कई लोग ये भी कह देते हैं कि बॉडी सेंटर पे जा रहा है, ठीक है। वैसे तो लोग इसको बॉडी सेंटर टाइप स्ट्रक्चर भी कह देते हैं, बट जो करेक्ट स्ट्रक्चर है इसका वो प्रिमिटिव टाइप होता है, ठीक है, क्योंकि सीजियम का साइज बहुत छोटा होता है और वो क्यूबिकल वॉइड में जाता है। चलिए कोई बात नहीं, तो आपको पता है अगर ये बॉडी सेंटर पे है एक तरह से देखा जाए तो कितने कॉर्नर्स होते हैं? एट कॉर्नर्स होते हैं, मतलब एट कॉर्नर्स को वो टच करेगा, यानी एट क्लोरीन एटम को वो टच करने वाला है। तो मतलब सीजियम का कोऑर्डिनेशन नंबर एट आएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ से तो बच्चों हमें समझ में आ गया coordination of caesium plus ion is eight. क्यों? क्योंकि ये आठ कॉर्नर्स को टच करेगा, एट कॉर्नर्स को टच करेगा, मतलब एट क्लोरीन एटम को ये टच करने वाला है, ठीक है। और इसको बॉडी टाइप सेंटर भी कहा जाता है, ठीक। चलिए अब आ जाते हैं बच्चों कैल्शियम फ्लोराइड पे। तो कैल्शियम फ्लोराइड पे अगर आप बच्चों ध्यान से देखोगे तो कैल्शियम का साइज बड़ा होता है as compare to fluoride ion. Yes, calcium ion का साइज बड़ा होता है as compare to fluoride ion, जिसकी वजह से कैल्शियम आयन आपका लैटिस पॉइंट पे जाता है। और लैटिस पॉइंट पे जाने का मतलब है यहाँ जो आपका कैल्शियम है बच्चों वो क्यूबिक क्लोज्ड पैक स्ट्रक्चर में जाता है। आप सिंपल लैंग्वेज में एफ सी सी भी कह सकते हैं, फेस सेंटर टाइप, समझ रहे हैं। तो ये सी सी पी में जाता है। सी सी पी का मीनिंग ये है सभी फेस सेंटर पे ऑक्यूपाई करेगा प्लस कॉर्नर्स पे भी ऑक्यूपाई करेगा, ठीक है। और फ्लोरीन जो होता है बच्चों, वो सारे फ्लोरीन जो आपके जा रहे होते हैं वो सारे के सारे फ्लोरीन आपके ऑल टेट्राहेड्रल वॉइड्स में जा रहे होते हैं। तो फ्लोरीन का अगर आपसे कभी कोई कोऑर्डिनेशन नंबर पूछे तब तो बहुत ही ईजी है, जो जिस वॉइड में जा रहा हो वही उसका कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाता है। पर हमसे फ्लोरीन का नहीं पूछा, हमसे कैल्शियम का पूछा है बच्चों, हमसे कैल्शियम का पूछा है। तो चलिए थोड़ा इमेजिन कीजिए, मान लीजिए एक रूम के कॉर्नर को पकड़ लीजिए, ठीक है, एक रूम के कॉर्नर को पकड़ लीजिए। एक रूम के कॉर्नर पे अगर आप देखेंगे तो एक टेट्राहेड्रल वॉइड दिखेगा कॉर्नर के पास, यानी एक कैल्शियम एक रूम में एक टेट्राहेड्रल वॉइड यानी फ्लोराइड को टच कर रहा होगा, और एक कॉर्नर जो है बच्चों वो एट रूम्स में इक्वली शेयर्ड होता है। इसका मतलब यहाँ पर जो कैल्शियम है वो कोऑर्डिनेशन नंबर उसका जो आएगा वो क्या आएगा, एट आएगा। बात समझ रहे हो? यानी कैल्शियम को अगर देखोगे कितने फ्लोरीन से घिरा हुआ है तो एट फ्लोरीन से घिरा हुआ है, ठीक है। इस तरीके से आप इसका कोऑर्डिनेशन नंबर इमेजिन कर सकते हैं। बाकी स्ट्रक्चर ड्रॉ करके भी कई लोग कर सकते हैं, कई लोग तो चार्ज के बेस पे भी कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल इसका कोऑर्डिनेशन नंबर निकाल लेते हैं लोग फोर, ठीक है। और अगर इनके बीच में चार्ज का वो देखें तो इनके बीच में चार्ज का रेशियो देखें तो टू रेशियो वन, तो कोऑर्डिनेशन नंबर का भी रेशियो वैसा ही रहता है, तो इसका मतलब इसका कोऑर्डिनेशन नंबर एट आएगा। ये भी कई लोग ट्रिक के तौर पे यूज़ करते हैं। तो कैल्शियम का कोऑर्डिनेशन नंबर देखें बच्चों वो भी एट आया, सीजियम का देखें वो भी एट आया। इसका मतलब पहली स्टेटमेंट जो उसने बोली है बच्चों वो करेक्ट है, और हमसे करेक्ट स्टेटमेंट नहीं पूछी, हमसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी है। तो चलिए आगे मूव करते हैं, दूसरी स्टेटमेंट पढ़ते हैं। Caesium chloride has BCC type structure and calcium fluoride has cubic close pack structure. ये स्टेटमेंट भी अगर देखें सही से रीड करें तो ये स्टेटमेंट भी बच्चों करेक्ट है, करेक्ट है, ध्यान सुनिए करेक्ट है। क्यों? क्योंकि caesium chloride body centre type होता है, कह सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, calcium fluoride cubic close pack structure होता है, बिल्कुल बात सही है, तो मतलब ये स्टेटमेंट करेक्ट है। लेकिन हमसे कौन सा पूछा है? हमसे बच्चों इनकरेक्ट पूछा है, हमेशा याद रखनी है ये बातें, ठीक है, यहाँ गलती नहीं करनी, हमसे इनकरेक्ट पूछा है। चलिए आगे चलते हैं, थर्ड ऑप्शन को देखते हैं। मतलब अपना फर्स्ट ऑप्शन नहीं हो सकता, सेकंड ऑप्शन नहीं हो सकता, अब थर्ड ऑप्शन पे जरा थोड़ा सा अपनी कमांड बनाते हैं। चलिए थर्ड ऑप्शन को रीड करते हैं जरा। रेडियस रेशियो अगर हम देखें सीजियम अपॉन क्लोरीन का और कैल्शियम अपॉन फ्लोरीन का, तो ये दे रखा है उन्होंने 0.93 एंड 0.73। ठीक है बच्चों, यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक इन्होंने करी है। अगर क्वेश्चन का ऑप्शन डी इन्होंने दिया था तो अगर इन्होंने यहाँ पर बच्चों ये जो डेटा दिया है, ये डेटा इन्होंने यहाँ पे रॉन्ग दिया है, ठीक, क्योंकि आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, सीजियम अपॉन क्लोरीन जो दिया है बिल्कुल सही है, क्योंकि सीजियम का साइज बच्चों छोटा होता है क्लोरीन से, तो रेशियो जो आएगा वो वन से कम आएगा। और सीजियम बच्चों यहाँ आपको पता भी है किस में जा रहा है, क्यूबिकल वॉइड में जा रहा है, तो radius of cation upon radius of anion का रेशियो पॉइंट नाइन मतलब बिल्कुल सही है, ये चीज़ तो सही दी थी। लेकिन ये चीज़ जो इन्होंने दी थी कैल्शियम अपॉन फ्लोरीन का डेटा, ये यहाँ पर इन्होंने गलत दिया था, ठीक है। और इसके हिसाब से तो बच्चों अगर देखा जाए तो ये भी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, बट वो उसको करेक्ट स्टेटमेंट लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक मिस्टेक इनसे हुई थी, ये डेटा इन्होंने गलत दिया था बाय मिस्टेक। चलिए तो अब इन्होंने इसको करेक्ट माना है जबकि ये इनकरेक्ट है, ठीक है। चलिए तो लास्ट ऑप्शन अगर हम पढ़े, both exhibit close pack structure, तो ये बात बच्चों बिल्कुल ही गलत है। क्यों? क्योंकि जो पहला स्ट्रक्चर है बच्चों आपका सीजियम क्लोराइड, ये एक लूज स्ट्रक्चर है, लूजली पैक्ड स्ट्रक्चर है। और ये मैंने किस बेस पे बोला है बच्चों, ये मैंने इसकी पैकिंग एफिशिएंसी के बेस पे बोला है, ठीक है। जिसकी भी पैकिंग एफिशिएंसी बच्चों 74% से ऊपर होती है जनरली, उसी को हम क्या बोलते हैं, क्लोज पैक स्ट्रक्चर, ठीक है। लेकिन इसकी पैकिंग एफिशिएंसी निकालेंगे तो कम आती है 74 से, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं।
जी जी बिल्कुल रितिका जी, हमने यही बताया है, बीसीसी नहीं होता है, बट हम उसको बॉडी टाइप सेंटर कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ऑप्शंस अगर आप देखेंगे इस तरीके से तीन इनकरेक्ट ऑप्शन आपको लगने लगेंगे, बट ऐसा नहीं था एग्जाम में। इसको मेन आपको मैंने बताया क्यूबिकल वॉइड में जाता है, प्रिमिटिव स्ट्रक्चर होता है मेनली, ठीक है। लेकिन अगर एग्जाम में इस तरह से ऑप्शन सेट किए गए हैं कि वहाँ बॉडी सेंटर बोल रहा है और आपको लग रहा है कि ये भी हो सकता है, तो उसको भी मान लेना है, ठीक है। करेक्ट आंसर उसका प्रिमिटिव है, ठीक। चलिए आगे चलते हैं बच्चों। तो इस तरीके से अगर देखें तो हमारा जो है थर्ड ऑप्शन भी इनकरेक्ट होना चाहिए था, बट यहाँ पर थर्ड को करेक्ट दिया गया था, ठीक। और फोर्थ वाला बच्चों इनकरेक्ट है, उसमें कोई डाउट नहीं है। तो आपका जो इसका करेक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर बोला है मैंने, जिसमें कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, वो आपका डी ऑप्शन है। अरे क्लियर है बच्चों? एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो अपना आंसर सी और डी दोनों हो सकता था, बट करेक्ट आंसर यहाँ जो इन्होंने दिया है इनकरेक्ट स्टेटमेंट में वो डी दिया है, ठीक है बच्चों। क्लियर है सबको? चले आगे। तो इस तरीके से बच्चों ये क्वेश्चन था। चलिए चलिए बच्चों, सेकंड क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ चुका है। बहुत ही इजी और सिंपल क्वेश्चन आया था फ्रेंडलिक आइसोथर्म पर। तो डायरेक्ट यहाँ पर आपसे ये पूछा जा रहा है कि लीनियर रिलेशनशिप किस में आएगी। ध्यान से सुनिए क्वेश्चन को, लीनियर रिलेशनशिप किस में आएगी। इस बात को सुनते ही आपको समझ में आना चाहिए, वो बात ही ऐसी कर रहा है कि आपका जो ग्राफ आए, ये जो ग्राफ आए वाई और एक्स एक्सिस के बीच में, वो स्ट्रेट लाइन जैसा दिखे, तभी तो लीनियर रिलेशनशिप रहेगी बच्चों, हाँ या ना। तो हमें एक ऐसा ग्राफ देखना है, ठीक है, जो कि स्ट्रेट लाइन दिख रहा हो, और या ऐसा रिलेशन देखना है जिसकी इक्वेशन स्ट्रेट लाइन जैसी दिख रही हो, y equal m x plus c जैसी दिख रही हो, या a x plus b y plus c equal zero जैसी दिख रही हो। ऐसी कोई इक्वेशन अगर आपको दिख रही है, इनमें से x और y को मान लेने पर वही आपका करेक्ट आंसर है। तो चलिए देखते हैं क्या है। तो फ्रेंडलिक एड्जॉर्प्शन आइसोथर्म की बात अगर हम करें तो वहाँ पर एक्स बाय एम होता है जनरली। यहाँ पर उन्होंने उसको क्या कह दिया है, थीटा कह दिया है, सरफेस कवरेज, जो कि एक ही बात है अगर बात करें तो, ठीक है, क्योंकि वो भी फ्रैक्शन था और थीटा भी एक फ्रैक्शन ही है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर जो आपका फ्रेंडलिक एड्जॉर्प्शन आइसोथर्म के हिसाब से फॉर्मूला बनेगा थीटा इक्वल के पी की पावर वन बाय एन। अगर बच्चों आप इसमें थीटा और पी के ग्राफ की बात करेंगे तो ये जो ग्राफ आता है, देखिए कैसा आता है, सभी लोगों को वैसे तो पता है लेकिन फिर भी देख लेते हैं एक बार। थीटा और पी के बीच का अगर आप ग्राफ देखते हैं तो ये ग्राफ बच्चों आपको लो प्रेशर पे तो लीनियर दिखता है, लेकिन लो प्रेशर से अगर आप हाई प्रेशर पे जाते हैं तो ये ग्राफ आपको कांस्टेंट सा दिखता है, मतलब ये ग्राफ आपको इस तरीके से दिखता है। तो ये तो कोई लीनियर रिलेशनशिप आपको नहीं दे रहा है, ठीक है जी, बिल्कुल ठीक, ये तो कोई लीनियर रिलेशनशिप नहीं दे रहा है, मतलब ए ऑप्शन तो बच्चों आप लोग इन करेक्ट है तो उसको काट दीजिए। अब आते हैं बी और सी और डी ऑप्शन में से चेक करते हैं। तो आप देखिए ऐसे सोचा जाता है, देखिए ध्यान से देखिए, आपको सभी ऑप्शन में कहीं ना कहीं नेचुरल लॉग दिखाई दे रहा है, या आप ऐसे भी सोच सकते हैं दो चीज़ अगर मल्टीप्लाई में उनको प्लस में लाना है तो किसका यूज़ करें, नेचुरल लॉग या लॉग का यूज़ करें। चलिए नेचुरल लॉग का यूज़ कर लेते हैं क्योंकि ऑप्शन में हर जगह नेचुरल लॉग दिया है, आप कुछ भी कर सकते थे। चलिए तो एल एन थीटा दोनों तरफ लॉग ले लीजिए, यहाँ पर एल एन और ये आपके यहाँ के इंटू पी की पावर वन बाई एन। देखिए अब यहाँ पर आप ध्यान से लॉग की प्रॉपर्टीज़ को बच्चों बहुत ध्यान से करना, यहाँ पर आपके पास एक दो चीज़ें आपस में मल्टीप्लाई में है तो यहाँ से आप लॉग लगाएंगे तो दोनों क्या आ जाएंगे, प्लस में आ जाएंगे और पावर बाहर आ जाएगी लॉग के। चलिए करके दिखाता हूँ। तो L N theta is equals to L N K, ठीक है, L N theta is equals to L N K plus one by N जो पावर है बच्चों वो बाहर आ जाएगी लॉग के, तो वो ऐसे दिखेगा एल एन पी। अब बच्चों अगर आप इसको ध्यान से देख पा रहे हो तो आपके सामने ये इक्वेशन आ चुकी। अब देखिए एल एन थीटा को बच्चों अगर आप देखोगे, ज़्यादातर इन्होंने कहा है वाई एक्सिस पे लीजिए, तो आप भी क्या कीजिए एल एन थीटा को वाई मान लीजिए, ठीक, और एल एन पी को बच्चों आप लोग क्या मान लीजिए, एक्स मान लीजिए। तो आपको ये जो चीज़ दिखेगी बच्चों ये स्लोप दिखेगी, ठीक है, वन बाय एन की वैल्यू जनरली वेरी नहीं करती है लो प्रेशर पे, लेकिन हाई प्रेशर पे अगर आप जाते हैं तो वन बाय एन की वैल्यू वेरी करती है। तो ये जो ग्राफ स्ट्रेट लाइन आता है ना, ये लो प्रेशर के लिए ज़्यादा अच्छा माना जाता है, हाई प्रेशर के लिए थोड़ा अच्छा नहीं माना जाता है ये, ठीक है। चलिए एल एन के बच्चों आपका क्या दिखाई देगा, यहाँ पे कांस्टेंट दिखेगा। तो ये आपको एक लीनियर ग्राफ दिखेगा y equal M X plus C, और जहाँ पे आपकी स्लोप जो होगी वो वन बाय एन के बराबर होगी, जो कि जनरली पॉजिटिव रहेगी, ठीक है। और जो आपका के है बच्चों एल एन के, वो भी आपका पॉजिटिव रहने वाला है। तो इस तरीके से आपको स्ट्रेट लाइन ग्राफ दिखाई देगा। चलिए ग्राफ भी बता देते हैं आपको ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं आए। तो देखिए एल एन थीटा और एल एन पी का ग्राफ कैसा आपको देखने को मिलता है। लो प्रेशर पे बच्चों ये काम ज़्यादा अच्छे से करता है। इस तरीके से बच्चों आपको इसका ग्राफ देखने को मिलता है। लो प्रेशर पे ये ग्राफ बहुत ही अच्छा रहता है, ठीक, स्ट्रेट लाइन ग्राफ। तो आपका जो करेक्ट आंसर है बच्चों वो यहाँ पर क्या होने वाला है, चलिए बहुत अच्छे, तो बी ऑप्शन नहीं बच्चों, बी ऑप्शन इसका इनकरेक्ट है, ठीक है, तो बी ऑप्शन आपका नहीं हो सकता, यहाँ डी ऑप्शन नहीं हो सकता, तो करेक्ट ऑप्शन बच्चों आपको यहाँ दिख रहा है सी ऑप्शन आपका करेक्ट है, ठीक है बच्चों। चले आगे मूव कर दें। चलिए शेयर कर दीजिए सेशन को बच्चों, बहुत मजा आने वाला है। अभी बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस GATE 2019 में पूछे गए थे, बहुत अच्छे अच्छे। चलिए चलिए बच्चों, तो ये एक इस तरीके से भी क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, आपको बिल्कुल रेडी रहना है, सारी छोटी छोटी कंसेप्चुअल चीज़ें पढ़कर जानी ही है। चलिए।
चलिए बच्चों थर्ड क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ गया, मिसेल फॉर्मेशन किसकी वजह से हो रहा है, ठीक है, मिसेल फॉर्मेशन किसकी वजह से हो रहा है। ऑप्शन को जरा एक बार रीड कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा क्या क्या कह रहा है। देखिए, decrease in overall entropy due to the ordering, या फिर increase in overall entropy mostly due to the increase in solvent entropy, या फिर increase in overall entropy mostly due to increase in solute entropy, या फिर increase in overall entropy and decrease in enthalpy. कैसे करें इस क्वेश्चन को? चलिए, अगर आपको बेसिक केमिस्ट्री का आइडिया भी है तब भी ये क्वेश्चन हो जाएगा। ऐसा सोचिए बच्चों कि मान लीजिए मिसेल फॉर्मेशन कब होता है, कोई भी डर्ट पार्टिकल या कोई भी फैट पार्टिकल होता है, फैट या ऑयल होता है, उसके चारों ओर जो हमारा सोप मॉलिक्यूल होता है वो आकर घेरने लग जाता है। अगर मान लीजिए अभी यहाँ पर कोई भी ऑयल है, अभी आपने सिर्फ इसको वाटर में टिप कर रखा है, तो इसके चारों ओर वाटर मॉलिक्यूल है। अब जब साबुन के मॉलिक्यूल आएंगे, सोप के मॉलिक्यूल आएंगे, वो क्या करेंगे, इस मॉलिक्यूल इस फैट से या डर्ट से अटैच होने लगेंगे। तो वहाँ पर पहले वाटर मॉलिक्यूल थे बच्चों, पर अब वहाँ से वाटर मॉलिक्यूल निकल कर बाहर जा रहे हैं, यानी मिसेल फॉर्मेशन के समय वाटर मॉलिक्यूल वहाँ पर जो थे वहाँ पर थे, अब वहाँ से बाहर जा रहे हैं, यानी वाटर मॉलिक्यूल का रिलीज होना है, ठीक है, वाटर मॉलिक्यूल वहाँ से निकल रहे हैं। इसका मतलब क्या है, इंक्रीज हो रहा है सॉल्वेंट की एंट्रोपी में। क्या हो रहा है बच्चों, इंक्रीज हो रहा है सॉल्वेंट की एंट्रोपी में। अगर सॉल्वेंट की इंक्रीज हो रहा है एंट्रोपी में, तभी उसकी वजह से बच्चों आपकी ओवरऑल एंट्रोपी भी बढ़ रही होती है, और जब आपकी ओवरऑल एंट्रोपी बढ़ती है तभी आपका मिसेल फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पर मेन आपको फंडा ये याद रखना है कि जो मिसेल फॉर्मेशन होता है बच्चों, उस प्रोसेस में क्या हो रहा होता है, उस प्रोसेस में बच्चों आपका वाटर मॉलिक्यूल रिलीज हो रहा होता है। वाटर मॉलिक्यूल क्या होता है, रिलीज हो रहा होता है। अगर वाटर मॉलिक्यूल रिलीज हो रहा होता है, इसका मतलब है कि आपकी एंट्रोपी जो है वो बढ़ रही होती है। एंट्रोपी चेंज की बात करें तो वो बढ़ रही होती है। अरे क्लियर है। और किसकी एंट्रोपी चेंज बढ़ रहा होगा, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स की एंट्रोपी चेंज बढ़ रहा होगा। अगर वो बढ़ रहा है तो इसका मतलब आपका मिसेल फॉर्मेशन हो रहा है, यानी आपको जो करेक्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा वो बी मिलेगा। अरे क्लियर है, सॉल्यूट से यहाँ कोई लेना देना नहीं था। चले आगे, चलिए बच्चों शेयर कर दीजिए सेशन को। चलिए अभी बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन बच्चों नेक्स्ट है आपके सामने, एक बार मैं आपको डायग्राम दिखा देता हूँ। चलिए देखिए इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से। तो इस क्वेश्चन में बच्चों आपको एक डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है, फेज डायग्राम प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में आपको एक तरह से फेज डायग्राम दिया है, जहाँ पे सॉलिड, लिक्विड, गैस तीनों के बारे में बताया है कहाँ कहाँ पर किस तरीके से वो एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। चलिए अब इस चीज़ को जरा आगे समझते हैं। जरा यहाँ पर देखिए, कह रहा है consider the following diagram of CO two. CO two का है, स्केलिंग ऐसे ही है, ठीक है, कोई रफ स्केलिंग है। एट इक्विलिब्रियम पे बात करें, ठीक, द इनकरेक्ट स्टेटमेंट इज।
इनमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है ये आपसे पूछ रहा है। ध्यान हमेशा देना है बच्चों, क्वेश्चन लोग नहीं पढ़ते हैं तो क्या सोचते हैं, वो करेक्ट स्टेटमेंट ढूँढने लग जाते हैं। करेक्ट स्टेटमेंट नहीं पूछा है बच्चों, आपसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है। आ, गेट और कहीं भी किसी भी अच्छे एग्जाम में क्वेश्चन को रीड करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कई बच्चे इसकी वजह से ही क्वेश्चन गलत करके आ जाते हैं, वो पढ़ते ही नहीं है, वो ऑप्शन मिला और लगा देते हैं। ये सब गलतियाँ नहीं करनी है, ठीक है। चलिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट, यानी आप देखिए पहली स्टेटमेंट पढ़ते हैं। At 200 Kelvin on increasing the pressure from 1 to 50 atm, CO2 gas condensed to liquid. कह रहा है 200 केल्विन टेम्परेचर पे अगर हम प्रेशर को इंक्रीज करें 1 से 50 एटीएम पे, तो CO2 जो गैस है, CO2 जो गैस है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगी, ऐसा इनका कहना है। अब हमें नहीं पता कि ये सही कह रहे हैं या गलत, तो किससे पता चलेगा? ग्राफ से। चलिए ग्राफ पे आ जाते हैं, पहली स्टेटमेंट को चेक करते हैं कि सही है या गलत है। तो 200 केल्विन बच्चों आप ध्यान से देखिए, ये 216 है, तो इससे पीछे ही कहीं होगा 200 केल्विन, यहाँ पर मान लीजिए, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर देखिए ध्यान से 1 एटीएम प्रेशर, मतलब यहाँ पर 1 एटीएम प्रेशर से बच्चों आपने प्रेशर बढ़ा दिया है, 5 एटीएम तक कर दिया, यानी आप यहाँ पर पहुँच गए हैं। अब आप बताइए, अब आप बताइए, आप यहाँ पर थे, मान लीजिए गैस थी आपके पास, तो अभी आप कहाँ पहुँच गए हैं? सॉलिड पे पहुँच गए हैं। तो आपकी जो गैस है वो तो सॉलिड में कन्वर्ट हो गई एक तरह से देखा जाए तो, लिक्विड में तो कन्वर्ट नहीं हुई है। और ये भाई साहब क्या कह रहे हैं कि गैस आपकी लिक्विड में कंडेंस हो चुकी है, जो कि गलत है, जो कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। और बड़ी बात यह है बच्चों, हमसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही पूछी है, तो इसका आंसर आप तुरंत लगा सकते हैं फर्स्ट ऑप्शन। लेकिन आप चाहे तो बाकी ऑप्शंस को चेक कर सकते हैं, वो बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चाहे तो आप बाकी ऑप्शंस को चेक कर सकते हैं, वो बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई भी गलती नहीं है इस क्वेश्चन में, ठीक है। चले आगे बच्चों, तो इस तरीके से फेज डायग्राम के क्वेश्चन भी बहुत सिंपल और इजी एग्जाम में आते रहते हैं, तो आपको छोड़ के नहीं जाना है, थोड़ा बहुत पढ़ के और देख के जरूर जाना है। चले चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था। चलिए इस क्वेश्चन को भी जरा आप लोग थोड़ा सा रीड कीजिए, इसमें क्या कह रहा है। फिफ्थ क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। हीटिंग ए सैंपल, एक सैंपल है 25 मिलीग्राम, ध्यान सुनिए, 25 milligram hydrated compound. Hydrated compound का मीनिंग ही यही होता है, उसके साथ कुछ वाटर मॉलिक्यूल एसोसिएट है, मतलब जुड़े हुए हैं, पता नहीं कितने जुड़े हैं पर जुड़े हुए हैं, ठीक है। यहाँ भी कुछ ऐसा ही है। तो उसके लिए बहुत तरीके होते हैं कि उन वाटर मॉलिक्यूल को कैसे निकालें, कितने वाटर मॉलिक्यूल उससे जुड़े, बहुत सारे तरीके होते हैं। उन्हीं में से एक तरीका होता है थर्मोग्रेविमेट्रिक एनालिसिस, ठीक है। हीट करके भी पता किया जाता है, इसमें थर्मोग्रेविमेट्रिक एनालिसिस भी होता है, एक प्रोसेस ये भी होता है। चलिए उसे छोड़िए। तो मॉलिक्यूलर वेट आपको 250 ग्राम पर मोल दिया है, ठीक है। आपसे कह रहा है कि इस एनालिसिस के थ्रू, जिसमें जनरली हीट के थ्रू कर्व वगैरह बनाते हैं, कितने वाटर मॉलिक्यूल लॉस्ट हुए, क्या लास्ट में कितने आपका कंपाउंड का वेट बचता है, उस बेस पे इसको किया जाता है। ठीक है, 16 मिलीग्राम ऑफ डिहाइड्रेटेड कंपाउंड, कहने का मतलब है, देखो ध्यान से बच्चों, आपके पास एक कंपाउंड है, ठीक है, उसको हीट किया जा रहा है, लेकिन याद रखना हीट उसको मेल्टिंग पॉइंट से कम पर ही किया जाता है। अगर आपने मेल्टिंग पॉइंट से ज़्यादा पे हीट किया तो आपको जो मेन कंपाउंड है वो भी चला जाएगा। ठीक है, तो हीट इस तरह से किया जाता है कि सिर्फ वाटर मॉलिक्यूल ही उसमें से निकल जाता है। फिर वाटर मॉलिक्यूल अगर निकल चुका है, इसका मतलब आपका जो कंपाउंड था उसमें से वाटर रिमूव हो गया, मतलब डिहाइड्रेशन यानी वाटर का रिमूवल हो चुका है। मतलब अब आपका जो कंपाउंड जो भी मास था उसका पहले से अब उसका मास कम आएगा। यही हुआ भी है यहाँ पर देखिए, पहले 25 मिलीग्राम आपका कंपाउंड का सैंपल था, अब देखिए 60 मिलीग्राम आपका कंपाउंड बचा है। तो बच्चों यहाँ पे आप दिमाग तुरंत लगा सकते हो, 9 मिलीग्राम जो खत्म हुआ है, जो लॉस्ट हुआ है, वो कौन है? वाटर है। क्या है? वाटर है। बात समझ में आई? 9 मिलीग्राम यानी आपका वाटर लॉस हो गया है ड्यूरिंग एनालिसिस। ठीक, चलिए अब आगे कहता है the number of water molecule. अब देखिए number of water molecules lost per molecule of the hydrated compound is, ठीक है, हाइड्रेटेड कंपाउंड में से जिसमें वाटर थे उस मॉलिक्यूल को अगर हम एक मॉलिक्यूल को लें तो उसमें से कितने वाटर के मॉलिक्यूल गायब होंगे या वाटर के मॉलिक्यूल उसमें हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछा है। चलिए इसका एनालिसिस करके सोचते हैं इसको किया कैसे जाएगा। देखिए मान लेते हैं हमारे पास कोई भी कंपाउंड है बच्चों, ध्यान से देखिए, कोई भी कंपाउंड है एम, और इसके साथ बच्चों मान लीजिए आपके X mole, X number of water molecule जुड़े हुए हैं dot X H two O. ठीक है, अब अभी इसका वजन देखें तो अभी इसका वजन लिया गया तो क्या लिया गया था, 25 मिलीग्राम था बच्चों, क्लियर, 25 मिलीग्राम था। अब बच्चों ये आपका हाइड्रेटेड कंपाउंड है क्योंकि इसमें वाटर मॉलिक्यूल है। अब मैंने इसको गर्म किया, हीट किया, तो अब उसके बाद वाटर मॉलिक्यूल सारे चले गए, है ना, और उसके बाद इस कंपाउंड का जो वेट बचता है वो 60 मिलीग्राम बचता है। तो आप बताइए नंबर ऑफ या कितने वाटर मॉलिक्यूल, या ये कह लीजिए कि क्या वेट वाटर का रह गया है, तो हम कह सकते हैं वेट ऑफ वाटर लॉस्ट, यहाँ से देखिए वेट ऑफ वाटर लॉस्ट, तो वेट ऑफ वाटर लॉस्ट कितना हुआ बच्चों, 25 मिलीग्राम माइनस 16 मिलीग्राम, और अगर हम इसको देखें तो 9 मिलीग्राम वाटर आपका लॉस्ट हुआ है, 9 मिलीग्राम एच टू ओ आपका लॉस्ट हुआ है। ठीक है, 9 मिलीग्राम एच टू ओ आपका लॉस्ट हुआ। चलिए ये तो हो गई सिंपल सी बात। अब नंबर ऑफ मोल कितने हुए, नंबर ऑफ मोल्स वाटर के कितने लॉस्ट हुए, ये भी देख लेते हैं बच्चों। तो अगर हम बात करें number of water molecule lost या number of water, number of moles of water lost. तो वाटर लॉस्ट के नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं ये भी निकल जाएगा, बहुत ही इजी है, nine into ten raise to power minus three upon eighty. तो ये यहाँ से आपको बच्चों आ जाएगा five into ten raise to power minus four mole water के लॉस हुए हैं। क्या ध्यान से देखो बच्चों, बहुत ही सिंपल है, फॉर्मूले याद नहीं करके जाना एग्जाम में, एग्जाम में चीज़ें समझ के जानी है तब होगा एग्जाम, ठीक है, नहीं तो फॉर्मूले लगा लगा के एग्जाम रह जाएगा, ठीक है, ध्यान से करना है। देखिए number of moles of water lost, आपके पानी के मॉलिक्यूल या मोल कितने लॉस्ट हुए हैं, फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फोर मोल लॉस्ट हुए हैं। कितने में से, कितना हमारा कंपाउंड था बच्चों, कितने मोल हमारे कंपाउंड थे, तो देखिए इसके मोल बना लीजिए जरा जल्दी से, 25 मिलीग्राम और इसका मोलर मास 250 है, तो इसके मोल्स बना लेंगे अगर हम, तो ध्यान से देख लीजिए बच्चों, 25 into ten raise to power minus three upon two fifty, जो कि आपको दिखेगा नीचे 10, तो इसका मतलब ये आपके पास 10 की पावर माइनस फोर मोल था। क्या था बच्चों? अब यहीं से क्वेश्चन आपका ख़त्म हो चुका है अगर आप दिमाग लगाए हैं तो। चलिए देखिए ध्यान से, 10 की power minus four mole hydrated compound ने कितने वाटर के मोल लॉस्ट किए, फाइव इंटू टेन की power minus four mole water molecule lost किए। अरे क्लियर हुआ बच्चों, ठीक है। चलिए ध्यान से देख लीजिए, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। फिर से देख लीजिए, 10 की power minus four mole hydrated, hydrated compound जो है आपका, उसने कितने वाटर मोल लॉस्ट किए हैं, फाइव इंटू टेन की power minus four mole H two O lost किए हैं, ठीक है, इतने मोल एच टू ओ के लॉस किए हैं। तो अगर बच्चों मैं दोनों तरफ एवोगैड्रो से मल्टीप्लाई कर दूं या ऐसा कहूं कि वन मोल अगर वन मोल अगर देखें तो कितना फाइव मोल एच टू ओ को रिलीज कर रहा है। देखो ध्यान से, तो देखो तो हम यहाँ कह सकते हैं बच्चों कि वन मोल, वन मोल आपका कंपाउंड फाइव मोल एच टू ओ को लॉस कर रहा है, यानी वन मोल कंपाउंड के अंदर फाइव मोल एच टू ओ है, तो एक मॉलिक्यूल के अंदर बच्चों कितने मॉलिक्यूल होंगे एच टू ओ के, फाइव मॉलिक्यूल होंगे। अरे बच्चों क्लियर है, देख लो। वन मोल का मतलब क्या है, N A, N A, N A hydrated compound के अगर मॉलिक्यूल है आपके पास, अगर आपके पास N A M X H two O है, इसका मतलब है बच्चों इसके पास आपके पास five N A water molecule है। अरे क्लियर हुआ, ठीक है। और अगर मैं एन ए एन ए हटा दूं तो एक मॉलिक्यूल, एक हाइड्रेटेड मॉलिक्यूल में अगर हम बात करें तो उसके अंदर फाइव मॉलिक्यूल एच टू ओ आपको मिलेंगे।
Five molecule H two O आपको मिलेंगे। अरे क्लियर हुआ बच्चों? तो इसका मतलब जो आपसे पूछा था वो यही पूछा था कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल लॉस्ट होंगे पर मॉलिक्यूल। तो इसका बिल्कुल सिंपल आंसर है, क्या है? फाइव है। क्लियर बच्चों? तो आपसे एनएटी टाइप क्वेश्चन था तो नंबर पूछा था। अगर यहाँ आपको नहीं भी मेंशन किया है कि ये एनएटी टाइप में टू डेसिमल बताना है या इंटीजर, तो भी आपको समझना चाहिए कि इसका आंसर इंटीजर टाइप ही आने वाला है। तो आपको यहाँ सिर्फ एक ही आंसर टाइप करना था जो कि क्या है, फाइव। अरे क्लियर हुआ बच्चों? तो आपका यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, फाइव है। क्या है, फाइव। तो five number of molecule lost होते हैं पर मॉलिक्यूल। क्लियर है बच्चों? इस तरीके से क्वेश्चंस आपके कंसेप्चुअल एग्जाम में आए हुए हैं। कैलकुलेटिव जरूर है लेकिन सिंपल और इजी भी है, आपको ध्यान से करना है। चले आगे देखें, शेयर कर दो बच्चों, जितना शेयर करोगे उतना मजा आएगा। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही सिंपल और इजी आपके सामने आया है। एनएटी क्वेश्चन है, बिल्कुल न्यूमेरिकल आंसर टाइप है। आपसे पूछ रहा है बताइए total number of alpha and beta particles emitted in the following radioactive decay. यहाँ एक रेडियो एक्टिव डिके हो रहा है, ठीक है, उसमें आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए इसमें टोटल नंबर ऑफ अल्फा और बीटा पार्टिकल्स जो है वो कितने आएंगे। तो इस क्वेश्चन को आप लोग कैसे करने वाले हैं, चलिए सोचिए इसको जरा। तो क्वेश्चन बच्चों सिंपल ही है, आप इसको ध्यान से एक चीज़ देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा। क्या देखिए, alpha and beta particles emitted in the following radioactive decay. तो ये रेडियो एक्टिव डिके है बच्चों। चलिए तो रेडियो एक्टिव डिके जरा यहाँ देख लीजिए ध्यान से, 238 यूरेनियम 92 से ये यहाँ पर 210 लेड 82 बना है। अब यहाँ पर कुछ अल्फा पार्टिकल निकलेगा और कुछ बीटा पार्टिकल निकलेगा। तो अल्फा पार्टिकल क्या होता है बच्चों, हीलियम आयंस होते हैं, ठीक है। चलिए तो यानी 4 हीलियम और 2, ठीक। इसी तरीके से यहाँ पर बीटा पार्टिकल की बात करें तो 0 और बीटा और माइनस वन, ठीक है। अब हमसे ये पूछ रहा है कितने अल्फा पार्टिकल निकलेंगे, कितने बीटा पार्टिकल निकलेंगे। तो बच्चों आपको पता है एटॉमिक मास का सम बराबर आने वाला है और एटॉमिक नंबर जो है नीचे उनका भी सम बराबर आने वाला है। तो चलिए देखिए चार्ज का भी बराबर आएगा। देखिए तो यानी यहाँ पर देखें तो 238 है और यहाँ ऐड करें तो बच्चों देखिए ध्यान से देखिए, तो यहाँ 210 और यहाँ पर 4 है और यहाँ पर क्या है बच्चों, 0 है। तो यहाँ पर अगर आप अभी सिंपली यहाँ पर हम मान लेते हैं कि यहाँ पर X number of alpha particle release हुए हैं और Y number of beta particle release हुए हैं, ठीक है। X number of alpha particle, Y number of beta particle. अगर हम इसको बैलेंस करें 238 को, तो कि आपका आ जाएगा 210 प्लस फोर एक्स plus y into zero, जो कि क्या हो जाएगा बच्चों, जीरो हो जाएगा ये तो। तो यहाँ से बच्चों आपका निकल जाएगा क्या, देखिए 238 माइनस टू हंड्रेड टेन, तो ये 28 डिवाइडेड बाय 4, तो इसकी वैल्यू बच्चों आ जाएगी 7 और ये आ जाएगा x। मतलब अल्फा पार्टिकल तो आपके 7 आ गए। अब 7 अल्फा पार्टिकल बहुत अच्छे बच्चों, 11 बहुत अच्छे, 7 अल्फा पार्टिकल आ गए, बहुत अच्छे, ठीक। आपसे लेकिन अल्फा पार्टिकल नहीं पूछा, टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल पूछा है ना। तो y कितना आएगा, y देखते हैं अब। Y के लिए नीचे वाली चीज़ों को बैलेंस कर दीजिए, आपका आ जाएगा, देखिए नीचे वाला क्या है 92 इज इक्वल्स टू 82, और इसको बैलेंस करेंगे तो टू एक्स माइनस वाई, देखिए प्लस टू एक्स, एक्स की वैल्यू रख दीजिए डायरेक्टली सेवन और माइनस वाई, तो यहाँ से बच्चों वाई की वैल्यू आपकी आ जाने वाली है, जरा सॉल्व कीजिए टेन और फोर्टीन, तो वाई की वैल्यू आपकी फोर आ जाएगी। अरे क्लियर, वाई फोर आ गया, एक्स आपका सेवन आ गया है, आपका आंसर एक्स प्लस वाई जो है बच्चों वो निकल कर आ चुका है। क्लियर है सबको? ठीक है, एक्स प्लस वाई आपका यहाँ पर आ चुका है। चलिए तो एक्स प्लस वाई आपका क्या आया है, देखिए एक्स प्लस वाई आपका इलेवन आया है और यही आपसे पूछा था, ठीक है, बिल्कुल seven alpha particle four beta particle, बहुत अच्छे बच्चों। ये क्वेश्चन इसलिए पढ़ा है मैंने आपको, कई बार एग्जाम में आपसे अल्फा बीटा पार्टिकल एमिटेड बोल के लास्ट में अल्फा पार्टिकल पूछ लेता, तो जल्दीबाजी नहीं करनी कभी भी, ठीक है, क्वेश्चन को आराम से करना है, ठीक। चलिए आपसे टोटल नंबर पूछा था इसलिए इसका आंसर इलेवन है, करेक्ट है। चले आगे बच्चों, सिंपल था, इजी था, मज़ेदार था। चले आगे, चलिए ये क्वेश्चन आ गया है बच्चों, ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छा क्वेश्चन माना जाएगा, कहें तो अगर सिंपल क्वेश्चन है थर्मोडायनेमिक्स का, लेकिन थोड़ा सा कंसेप्चुअल ज़रूर है, बिल्कुल कंसेप्चुअल ज़रूर है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को रीड करते हैं जरा, और जिससे जिस किसी बच्चे से आंसर हो जाए इसका प्लीज़ कमेंट कर दे, ठीक है। चलिए तो चलिए क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाएगा देखते हैं जरा। कह रहा है आइडल गैस ऑक्यूपाई कर रखी है अननोन वॉल्यूम, जिसका वॉल्यूम हमें नहीं पता, बिल्कुल नहीं पता, लीटर दिया है, वॉल्यूम लीटर में है, ठीक है। चलिए आगे चलिए, at a pressure of twelve ATM, और अभी उसका प्रेशर है ट्वेल्व एटीएम। ध्यान सुनिए, ये गैस है, ऑक्यूपाई किया वी वॉल्यूम लीटर में, अभी इस गैस का प्रेशर ट्वेल्व एटीएम है, मतलब प्रेशर अभी देखते हैं ट्वेल्व एटीएम है, ज़्यादा है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, the gas is expanded isothermally, gas expanded isothermally, isothermal word का यूज कर दिया बच्चों, याद रखना, टेम्परेचर शुड बी कांस्टेंट। अरे हाँ ना, जल्दी बोलो बच्चों, टेम्परेचर आपका कांस्टेंट रहेगा, यानी टेम्परेचर आपका कांस्टेंट रहेगा, क्लियर है, यानी टेम्परेचर बच्चों आपका कांस्टेंट रहेगा। आइसोथर्मल वर्ड यूज कर दिया, मतलब एक्सपेंशन तो हो रहा है गैस का, लेकिन टेम्परेचर नहीं बदल रहा है, इस तरीके से गैस एक्सपेंड कर रही है। चलिए बहुत अच्छी बात है।
At a constant external pressure of two ATM, यार सुनिए, मतलब गैस अगर मान लीजिए इस कंटेनर में है तो उससे ऊपर टू एटीएम का प्रेशर लग रहा है, एक्सटर्नल प्रेशर इस पर क्या लग रहा है, टू एटीएम, बाहर से इस पर कितना प्रेशर लग रहा है, टू एटीएम लग रहा है। तो गैस एक्सपेंड कर रही है, तो देखिए ट्वेल्व एटीएम से एक्सपेंड कर करके कर करके कर करके कहाँ जाएगी बच्चों, final two ATM pressure final पहुंच जाएगा ना। जब इंटरनल प्रेशर और एक्सटर्नल प्रेशर बराबर हो जाएगा तब गैस एक्सपेंड करना बंद कर देगी। बात समझ में आ रही है, है ना। मतलब फाइनल प्रेशर की अगर आप सोच रहे हैं तो फाइनल प्रेशर लास्ट में जाके टू एटीएम हो जाएगा, ठीक है। ध्यान सुनिए, ठीक, आगे चलिए। इसमें कह रहा है so that its final volume become three litre, तब आपका जो फाइनल वॉल्यूम हो चुका है वो थ्री लीटर हो गया है, ठीक है। एक्सपेंशन हो गया, फाइनल वॉल्यूम क्या आ गया, थ्री लीटर आ गया है, ठीक है, फाइनल वॉल्यूम दिया है। अब कह रहे हैं work involve for this expansion, इस एक्सपेंशन प्रोसेस में जो वर्क हो रहा है उसको बताइए कितना हो रहा है। लेकिन ध्यान से पहले समझिए चीज़ों को बच्चों, क्वेश्चन करने से पहले एक बार उसको समझना जरूर होता है। देखिए क्या है क्वेश्चन में, आपसे पूछ रहा है वर्क बताइए एक्सपेंशन प्रोसेस में, ठीक है। आपका वर्क किसके अगेंस्ट हो रहा है, एक्सटर्नल प्रेशर के। तो फॉर्मूला तो बच्चों यहाँ सिंपल है, work done is equal to minus P external into change in volume. खेल सारा चेंज इन वॉल्यूम का है, पहली चीज। दूसरी चीज खेल जो है यहाँ पर वो यूनिट का है, यस यूनिट का खेल है। यहाँ पर गलती जो करते हैं बच्चों यूनिट में करते हैं। आंसर आपसे कैलोरी में पूछा है, आंसर आपसे कैलोरीज में पूछा है, बस यही गलतियां नहीं करनी है, क्वेश्चन सही हो जाएगा। चलिए चलिए इसको करते हैं। तो पहला इसमें एक्सप्रेशन आप देख लीजिए, वर्क डन आपका आएगा minus P external into change in volume, into change in volume. तो फाइनल वॉल्यूम आपको पता है बच्चों क्या है, फाइनल वॉल्यूम आपको पता है थ्री लीटर। इनिशियल वॉल्यूम बताओ, इनिशियल वॉल्यूम हमें पता ही नहीं है, इनिशियल वॉल्यूम बच्चों हमें पता ही नहीं है। तो सवाल आएगा इनिशियल वॉल्यूम निकाले कैसे बच्चों, उसके लिए आपको आगे जो चीज़ लिखी है उसको समझना है। क्या गैस एक्सपेंड कर रही है, और गैस कैसी है, आइडियल है, और एक्सपेंड कर रही है, आइसोथर्मली एक्सपेंड कर रही है, मतलब पी वी इक्वल कॉन्स्टेंट, यानी P one V one equal P two V two करके आप निकाल सकते हैं। इसीलिए मैंने आपको बताया फाइनल प्रेशर जो आपका आएगा वो क्या आ जाएगा, टू ए टी एम आ जाएगा। ये चीज़ समझ में आनी चाहिए तभी आप कर पाएंगे, ठीक है। चलिए तो देखते हैं जरा, पी एक्सटर्नल अगर बात करें तो बच्चों टू ए टी एम, देखिए यूनिट के साथ मैं लिख रहा हूँ टू ए टी एम। वॉल्यूम की बात करें, वॉल्यूम की बात करें तो फाइनल वॉल्यूम बच्चों three litre minus initial volume की बात करें तो देखिए इनिशियल वॉल्यूम मुझे नहीं पता है तो वी आई लिख देता हूँ। अरे क्लियर है, ठीक है बच्चों, यहाँ तक क्लियर। वी इनिशियल कैसे निकाले आपको पता है, पी वी इक्वल कॉन्स्टेंट रहने वाला है। चलिए देखिए, यानी प्रेशर इनटू वॉल्यूम इनिशियल की बात, pressure final into volume final की बात। अरे क्लियर है बच्चों। प्रेशर इनिशियल क्या है, देखिए आपका इनिशियल प्रेशर गैस का है ट्वेल्व ए टी एम है, वॉल्यूम इनिशियल आपको नहीं पता है, या उसको कहिए वी लीटर दिया है, ठीक है, एक ही बात है। प्रेशर फाइनल आपको टू एटीएम दिया है, वी फाइनल बच्चों आप निकाल सकते हैं, वी फाइनल बच्चों आपको दिया है, क्या वी फाइनल दिया है, कितना, थ्री लीटर दिया है, है ना। चलिए ध्यान से कीजिए, आराम से कीजिए, कोई दिक्कत नहीं, कोई जल्दबाजी नहीं। एटीएम से एटीएम कैंसिल कीजिए, ठीक है, थ्री टू जा सिक्स कीजिए, वी आई की वैल्यू निकाल लीजिए, पॉइंट फाइव लीटर आ जाएगा। चलिए वी आई आ गया है बच्चों पॉइंट फाइव लीटर, ठीक है, इतना क्लियर है सबको? यहाँ तक किसी को कोई डाउट तो पूछ लो बच्चों। देखो अब यहाँ पर रख दो, चलिए आगे इसको पुट करके दिखाते हैं, minus two A T M three litre minus V I की वैल्यू पॉइंट फाइव लीटर। अब इसको पुट करके देखेंगे, चलिए तो देखिए आपका आंसर क्या आने वाला है। देखिए वर्क डन आपका चल रहा है इस तरीके से, minus two A T M, final volume three litre, initial volume बच्चों जीरो पॉइंट फाइव लीटर, है ना। और आपको दिख भी रहा है बच्चों इनिशियल वॉल्यूम तो कम ही होगा थ्री लीटर से, एक्सपेंशन जो हो रहा है, है ना, तो पहले जो वॉल्यूम रहा होगा गैस का वो तो कम ही रहा होगा, तो मतलब हमारा आंसर सही आ रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, तो जरा मल्टीप्लाई कीजिए, minus two A T M into, चलिए मल्टीप्लाई कीजिए, टू पॉइंट फाइव आएगा, टू पॉइंट फाइव लीटर, और यहाँ से बच्चों आपका आंसर आ जाएगा माइनस फाइव लीटर एटीएम। अब बच्चा यहीं पर क्वेश्चन को छोड़ के आ जाता है, अपना आंसर माइनस फाइव लगा देगा। बच्चों माइनस फाइव आंसर नहीं है, माइनस फाइव आपका आंसर नहीं है, बिल्कुल माइनस फाइव लीटर एटीएम आपका आंसर नहीं है। अब सवाल आएगा तो आंसर क्या है बच्चों, आपसे आंसर कैलोरी में पूछा है, मैंने कहा ना गलती नहीं करनी, कैलोरी में पूछा। चलिए देखिए ध्यान से फिर से देखिए, देखिए आपसे आंसर कैलोरी में पूछा है, तो कैलोरी, अरे मुझे यूनिट कन्वर्जन भूल गया तो मैं क्या करूंगा बच्चों वहां पे, कोई बात नहीं, उन्होंने आर की वैल्यू दी है, वहां से लगाओ दिमाग, कहाँ से, आर की वैल्यू से निकल कर आएगी क्या, कैलोरी की वैल्यू लीटर में, लीटर एटीएम में। चलिए कैसे देखिए, आर की वैल्यू दी है इन्होंने, देखो ध्यान से देखो, zero point zero eight two litre ATM mole inverse के इनवर्स, यहाँ पे कह रहा है two calorie mole inverse के इनवर्स, यहीं से निकाल देंगे वन लीटर एटीएम की वैल्यू कैलोरी में, और वहीं से वैल्यू पुट करके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। वरना आप डायरेक्ट कन्वर्जन भी अगर आपको याद है तो कर लीजिए, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दिखाते हैं, देखिए तो देखिए आपको बच्चों आर की वैल्यू दी है zero point zero eight two litre ATM पर केल्विन पर मोल। ध्यान से देखो, मजा आ जाएगा बच्चों, बिल्कुल मजा आ जाएगा। देखो दो calorie, two calorie पर केल्विन पर मोल, अरे क्लियर है, ये दिया है बच्चों। अब देखिए जरा आर को छोड़ दीजिए एक मिनट के लिए, तो यहाँ पर जरा चीज़ों को ध्यान दीजिए। कैल्विन और मोल, कैल्विन और मोल तो कैंसिल हो गए, कैल्विन और मोल तो कैंसिल हो गए। अब वन लीटर एटीएम की वैल्यू निकाल लीजिए, बहुत ही ईजिली निकल जाएगी। तो वन लीटर एटीएम की वैल्यू आ जाएगी टू अपॉन, देखिए zero point zero eight two calorie. अरे बच्चों बताओ क्लियर है? अरे आ गया ना, मैंने कुछ याद नहीं करके गया था, जैसा क्वेश्चन दिया था वैसा ही चुपचाप कर दिया। बिल्कुल सिंपल तरीके से होती है Physical Chemistry, इतनी हार्ड नहीं होती जिस तरीके से लोग पढ़ के थे। चलिए अब माइनस फाइव लीटर एटीएम दिया है बच्चों, मतलब क्या है, वन लीटर एटीएम की वैल्यू आपके पास है, कैलोरी में रख दीजिए, आंसर आपका आ जाएगा। देखिए work done minus five into one litre ATM की जगह मैं क्या रख दूँ, two upon zero point zero eight two calorie बच्चों, हाँ या ना। चलिए इसको सॉल्व कर लीजिए, यानी ten upon zero point zero eight, इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। चलिए सॉल्व कर लेते हैं, तो ten upon point zero eight two, तो आपका आंसर बच्चों one twenty one point nine five आएगा। क्लियर है? चलिए बिल्कुल इजीली सॉल्व कर लीजिएगा, minus one twenty one point nine five calorie आपका आंसर आएगा। क्लियर हुआ बच्चों? टू डेसिमल प्लेस दिया था, पूछा था, तो टू डेसिमल प्लेस तक आपको चीज़ें करनी थी, ठीक है। पेपर का लेवल रहता है बच्चों, क्वेश्चन अच्छे होते हैं, आपको ध्यान से इजी कैलकुलेशंस आराम से करनी होती हैं, जल्दबाजी नहीं करनी होती है। चलिए एक बार देख लेते हैं, राउंडेड टू टू डेसिमल पूछा था, बिल्कुल टू डेसिमल प्लेस पूछा था, और इसके आंसर की रेंज की बात करें तो वो भी बच्चों माइनस वन ट्वेंटी से I think minus one twenty one तक दिया था, माइनस वन ट्वेंटी टू तक, ठीक है। चलिए तो ये ऑप्शन इस तरीके से आपका आएगा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे लिख देते हैं जो अपना आया है निकल कर, अपना आंसर जो निकल के आया है बच्चों, देखो क्या आया है, minus one twenty one point nine five, ठीक है, rounded to two decimal place है। कईयों का माइनस नाइन पॉइंट फोर भी आ सकता है, minus point nine four, minus point nine six, कोई दिक्कत नहीं, रेंज काफ़ी अच्छी दी थी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए तो बच्चों ये क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा है, बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन। GATE 2019 में थर्मोडायनेमिक्स के भी कई अच्छे क्वेश्चंस पूछे गए थे एग्जाम में, ठीक है, उनमें से ये भी एक है। छोटा सा क्वेश्चन है लेकिन बहुत ही अच्छा है, सिंपल है। चलिए इसको करेंगे बच्चे ट्राई। चलिए बताइए, देखिए रीड कीजिए इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से। तो कह रहा है आपसे entropy change for the melting of, ध्यान सुनिए, for the melting of X mole of ice, यानी कुछ मोल आइस के मेल्ट हो रहे हैं। ओके चलिए बहुत अच्छी बात है। तो कह रहा है हीट ऑफ फ्यूजन आपको दिया है 80 कैलोरी पर ग्राम, क्या दिया है, 80 कैलोरी पर ग्राम आपको हीट ऑफ फ्यूजन दिया है। अरे क्लियर है बच्चों, ठीक है। चलिए किसने टेम्परेचर पे 273 केल्विन 1 एटीएम प्रेशर पे दिया है, ठीक, और एंट्रोपी चेंज की वैल्यू आपको 28.8 कैलोरी पर केल्विन दिया है। आपसे वैल्यू पूछ रहा है एक्स की, बताइए वैल्यू क्या है, कितने मोल है वाटर के, तो कैसे निकालें, बहुत ही सिंपल है। चलिए ध्यान से देखते हैं कैसे करेंगे।
तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, देखो ध्यान से, आपको फॉर्मूला पता है क्या, डेल्टा एस फ्यूज़न, यानी एंट्रोपी में जो चेंज आ रहा है फ्यूज़न की वजह से, वो कैसे निकालते हैं बच्चों, डेल्टा एच फ्यूज़न, फ्यूज़न में जो टोटल चेंज आ रहा है एंथैल्पी में फ्यूज़न की वजह से, अपॉन वो क्या रखे नीचे टेम्परेचर। तो ये चल के आप निकाल सकते हैं। चलिए, तो डेल्टा एस फ्यूज़न की वैल्यू रख दीजिए, डेल्टा एस फ्यूज़न की वैल्यू रख दीजिए, क्योंकि एंट्रोपी चेंज है। अगर आप ध्यान से पढ़े तो एंट्रोपी चेंज जो दिया है हमें बच्चों, वो क्या दिया है, 28.8 कैलोरी पर कैल्विन। यूनिट का बहुत ध्यान देना है बच्चों, यूनिट का ध्यान नहीं देंगे तो सवाल तो गलत तो होगा ही होगा। 28.80 कैलोरी पर कैल्विन, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छी बात है। अब सवाल आता है डेल्टा एच फ्यूज़न क्या है, कितना है टोटल डेल्टा एच फ्यूज़न, कितने आइस बच्चों मेल्ट हुआ है। पहले ये देखिए कितना आइस मेल्ट हुआ है, एक्स मोल आइस मेल्ट हुआ है। आइस का मतलब क्या है बच्चों, यहाँ थोड़ा समझिए चीज़ों को। आइस का मतलब क्या है आपका, आइस से आप कहना क्या चाहते हैं। आइस का मतलब अगर देखें मॉलिक्यूल की बात करें तो आइस के अंदर वाटर मॉलिक्यूल ही तो होंगे, एच टू ओ ही तो होगा बच्चों। आइस का फॉर्मूले की बात करें एच टू ओ है ना। आइस के कितने मोल्स है बच्चों, एक्स मोल है। किसके, आइस के एक्स मोल है, मतलब कितने ग्राम आइस है, 18 एक्स ग्राम आइस है कि नहीं बच्चों, जल्दी बताओ। 18 एक्स ग्राम आपके पास क्या है, आइस है, है ना। 18 एक्स ग्राम आपके पास आइस है। ओके, क्यों निकाला हमने ये, अभी समझ जाएंगे, देखिए ध्यान से, क्योंकि हमें देखना है कि कितना डेल्टा एच फ्यूज़न आया है टोटल, ठीक। और हमें जो दिया है डेल्टा एच फ्यूज़न, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो 80 कैलोरी पर ग्राम दिया है, एक ग्राम के लिए 80 कैलोरी है। और हमारे पास कितने ग्राम निकल रहे हैं, कितने ग्राम मेल्ट हो रहे हैं आइस, 18 एक्स ग्राम आइस मेल्ट हो रहे हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, ध्यान से सुनिए बच्चों, 80 कैलोरी पर ग्राम में आपको 18 एक्स ग्राम की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी कि नहीं, है ना। और जो एक्स आएगा वो तो मोल आएगा, वो तो है ही, ठीक। तो देखो यूनिट कैंसिल हुई कि नहीं, ग्राम से ग्राम। टेम्परेचर क्या आएगा, टेम्परेचर बच्चों 273 केल्विन रखो, बिल्कुल। अरे क्लियर हो बच्चों। अब जरा कैलकुलेशन करिए, आइए, यानी 80 कैलोरी, देखो ध्यान से, इंटू एटीन एक्स अपॉन 273, और यहाँ पर यूनिट आई केल्विन इनवर्स। अब काटो यूनिट को बच्चों, अब देखो मजा आने वाला है। अब कट, कट करिए यूनिट को, देखिए कैलोरी से कैलोरी गया, कहाँ गया, ये रहा, केल्विन इनवर्स से केल्विन इनवर्स गया, एक्स जो आने वाला है बच्चों वो मोल में ही आने वाला है, क्योंकि मैं उसको मान के ही चल रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आपका पूरा आंसर निकल जाने वाला है। चलिए ठीक है, और अगर आप यहाँ पर 18x आप अगर बात करें तो 18 जो इसका मोलर मास था, ठीक है, 18x जो है ये ग्राम पर मोल है, ठीक है। तो देखिए आगे चलते हैं जरा, तो यस ये ग्राम पर मोल, क्योंकि हमने मोलर मास से मल्टीप्लाई की है।
ग्राम पर मोल। ठीक, तो यहाँ पर पर मोल यूनिट आपकी बच जाएगी क्योंकि हमने इसमें मल्टीप्लाई वाटर के मोलर मास से किया, यानी ग्राम पर मोल से मल्टीप्लाई की थी, इसीलिए अपना मोल इनवर्स जो यूनिट है वो वहाँ पे बच जाएगी। चलिए आप पूरी यूनिट को सेटिस्फाई कर दीजिए, एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए। देखिए two seventy three into twenty eight point eight zero divided by eighty into eighteen, और ये यूनिट इसके साथ मोल की जुड़कर आएगी। तो यहाँ से बच्चों इसकी वैल्यू आप कैलकुलेट करेंगे तो आपकी जो वैल्यू निकल के आएगी, देख लीजिए, कैलकुलेट कर लीजिए, 5.46 आपका आंसर आएगा, जो कि अच्छी खासी आपको रेंज दी थी एग्जाम में, 5.40 से लेके अप्रॉक्सीमेट देखी जाए तो 5.55 तक रेंज दी थी, जितना मुझे याद है। ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, 5.46। करेक्ट आंसर क्या है बच्चों, 5.46। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत ही बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है। चलिए तो यहाँ पे आंसर लिख देते हैं, आंसर है आपका 5.46, क्योंकि आपसे टू डेसिमल प्लेस पूछा है तो इसलिए आपका आंसर 5.46 तक आएगा। चलिए बच्चों शेयर कर दीजिए सेशन को, बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चंस आगे अभी बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बचे हैं। चलिए शेयर कर दीजिए, ठीक है। चलिए आगे चलें। चलिए बच्चों बहुत मज़ेदार मज़ेदार क्वेश्चन है अभी तो, अभी बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है। चलिए चलिए नाइन्थ क्वेश्चन आ गया बच्चों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए रीड करते हैं, स्टैटिस्टिकल थर्मोडायनेमिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है, सिंपल है, इजी है, आपको बस फॉर्मूला पता होना चाहिए इसके लिए, ज़्यादा डेप्थ में इसकी जाने की जरूरत भी नहीं है। चलिए देखिए, consider a two state system, thermal equilibrium में है, टू स्टेट सिस्टम है, थर्मल इक्विलिब्रियम में है, एनर्जीज आपको जीरो दी है, टू के बी टी दी है, ठीक है, फॉर विच द डीजेनरेसीज आपको वन और टू दी है रिस्पेक्टिवली। ओके, आगे पूछ रहा है the value of the partition function बताइए at the same absolute temperature T पर, ठीक है, ये आपसे पूछा है। तो बच्चों आपको पार्टीशन वाला फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, उससे ये आपका क्वेश्चन बहुत ही ईजिली हो जाने वाला है। तो चलिए देखिए, पार्टीशन जो आपका आता है, पार्टीशन फंक्शन जो आता है वो क्या आता है, Q I is equal to summation, ध्यान से देखिए समेशन सभी आईज का into G I into I, यहाँ पर बच्चों लेवल है, एनर्जी लेवल की बात की जाती है यहाँ पर, I into G I E raise to power minus E I upon K T. K यहाँ जो है बच्चों बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, इसको सिंपली के भी लिख सकते हो, के बी भी लिख सकते हो। चलिए के भी लिख लेते हैं क्योंकि अच्छा रहेगा, उसने के भी माना है। चलिए तो ये हो गया, ठीक है। अब देखिए पहली एनर्जी लेवल के लिए अगर बात करें तो डीजेनरेसी वन है, दूसरे के लिए बात करें तो टू है। तो ये जो जी आई है बच्चों डीजेनरेसी को रिप्रेजेंट कर रहा है आपका, और ई आई आपका एनर्जी उस लेवल की एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है। चलिए तो इसको जरा एलेबरेट करते हैं, तो आपका ये हो जाएगा जी वन ई की power minus E one by K B T ठीक है, पहला। और दूसरे की बात करें तो जी टू ई की power minus E two by K B T, ठीक है, ये हो गया। चलिए अब ई वन की वैल्यू रख दीजिए। ई वन पहली एनर्जी लेवल की बात करें जीरो है, सेकंड एनर्जी लेवल की बात करें तो टू के बी टी है। जल्दी से रख दीजिए, जी वन और जी टू भी पता है आपको, तो ये हो जाएगा वन इंटू ई की power minus zero plus two into E की power minus two, K B T K B T cancel, तो बच्चों यही बचेगा आपका answer one plus two E की पावर माइनस टू। तो ये आपका यहाँ पर सॉल्व होकर आ जाएगा, इसको सॉल्व कर लेना बच्चों। तो आपका आंसर देखिए, ध्यान से देखिए कैसे किया जाता है एग्जाम में, ये आपको सॉल्व करना है। ई की पावर टू है ना बच्चों, ई की पावर टू नीचे अपॉन में टू अपॉन ई की पावर टू, ई क्या है बच्चों टू पॉइंट सेवन है, मतलब देखा जाए तो टू पॉइंट सेवन का स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर के आसपास, मतलब नाइन, नाइन से थोड़ा कम एट पॉइंट फाइव, और two upon eight point five की बात करें तो पॉइंट ट्वेंटी फाइव के आसपास आएगा। ये वैल्यू बच्चों अपना पॉइंट टू फाइव के आसपास आएगा, उससे थोड़ी बड़ी आएगी। तो आपका जो करेक्ट आंसर यहाँ पर आएगा, निकाल लेना, कैलकुलेट कर लेना, तो यहाँ पर जो आपका वन पॉइंट टू सेवन या वन पॉइंट टू सिक्स के आसपास आपका आंसर आ जाएगा। अरे बच्चों क्लियर है? चलिए, तो कैलकुलेशन ऐसी की जाती है, कई बार बिना कैलकुलेटर के भी आप एग्जैक्ट टू डेसिमल प्लेस तक निकाल सकते हैं, बट एग्जाम में आपको कैलकुलेटर मिला है, कैलकुलेटर का यूज़ कीजिए, आंसर सही निकालिए। चलिए तो इसका आंसर बच्चों लिख देते हैं, इसका आंसर 1.27 ले लीजिए या 1.26 ले लीजिए, कैलकुलेट करके देख लीजिए, जो भी आपका आएगा दोनों ही सही है, दोनों ही रेंज में है। ठीक है, चले आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए बच्चों, तो ये भी आपके सामने एक क्वेश्चन है, फिर से स्टैटिस्टिकल थर्मोडायनेमिक्स का क्वेश्चन है, ये भी वैसा ही क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा अलग है। ठीक है, चलिए इसको ज़रा देखेंगे, समझेंगे और फिर इसको करेंगे। चलिए देखते हैं ज़रा, कह रहा है सिस्टम को कंसीडर कीजिए बच्चों, आपके पास थ्री आइडेंटिकल और डिस्टिंग्विशेबल पार्टिकल है और नॉन इंटरेक्टिंग, आपस में इंटरेक्ट नहीं कर रहे हैं, सबसे बड़ी बात बोल दी उसने। चलिए आगे चलिए, तीन available non degenerate single particle energy levels है आपके पास, हैविंग एनर्जी जीरो, एप्सिलॉन और टू एप्सिलॉन, इस तरीके से। मतलब चलिए बना लेते हैं जरा, जीरो एप्सिलॉन और two epsilon, zero epsilon two epsilon की एनर्जी लेवल से। चलिए एक बार और बना लेते हैं। ठीक, चलिए अब क्या कह रहा है बच्चों, the system is in contact with heat bath of temperature T kelvin, okay, a total energy of two epsilon is shared. मतलब टोटल एनर्जी जो है वो टू एप्सिलॉन रहनी चाहिए या टू ई रहनी चाहिए, क्लियर, एप्सिलॉन बोल रहा हूँ, टू ई रहनी चाहिए, बात खत्म। Is shared by this three particle. Particle कितने हैं बच्चों, थ्री हैं। चलिए पार्टिकल कितने हैं, यहाँ देखो पार्टिकल कितने हैं, थ्री हैं। ठीक है, टोटल एनर्जी देखो कितनी है, टोटल एनर्जी आपकी टू ई है। तो आपको इस तरीके से देखना है कितना नंबर ऑफ वेज हो सकते हैं पार्टिकल कैन बी डिस्ट्रीब्यूट, जिससे पार्टिकल को डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, देखिए। तो पहले सबसे पहले ये देखिए कि एनर्जी अगर टू ई है तो कितने अरेंजमेंट या पॉसिबल नंबर वे बन रहे हैं। पहले एनर्जी के बेस पे सोचिए, फिर नंबर ऑफ पार्टिकल सोच लेंगे। ठीक, चलिए तो एनर्जी के बेस पे अगर सोचे बच्चों तो ध्यान से देखो क्या हो सकता है। आपके पास तीन पार्टिकल है बच्चों, ध्यान से देखो तीन पार्टिकल है, तो हो सकता है कि दो पार्टिकल तो यहाँ पर हो, देखो ध्यान से, देखो ध्यान से बच्चों, हो सकता है दो पार्टिकल तो आपके, हो सकता है दो पार्टिकल तो आपके यहाँ पर हो, ठीक है, दो पार्टिकल यहाँ पर हो और एक पार्टिकल यहाँ पर हो। पहला कॉम्बिनेशन टू ही एनर्जी है, हाँ है ना, ठीक है। और ऐसा भी हो सकता है कि दो पार्टिकल तो आपके यहाँ पर हैं और एक पार्टिकल आपका यहाँ पर है। इन दोनों के अलावा कभी और अरेंजमेंट नहीं बन सकती है टोटल एनर्जी टू ही रखने का, ठीक है, टोटल एनर्जी टू ही रखने का और कोई अरेंजमेंट यहाँ नहीं बन सकता है। तो पहले के लिए देख लो कितने नंबर ऑफ वेज बन सकते हैं, सेकंड के लिए देख लो कितने नंबर ऑफ वेज बनते हैं। तो देखिए पहले के लिए बात करें तो टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल थ्री यानी थ्री फैक्टोरियल अपॉन इधर कितने रह रहे हैं दो, और इधर जीरो, इधर वन, यानी two factorial, zero factorial, one factorial. तो इसकी वैल्यू सॉल्व करोगे बच्चों, थ्री फैक्टोरियल को थ्री इंटू टू फैक्टोरियल लिखेंगे, सब cancel, zero factorial one, one factorial one होता है, इसकी वैल्यू आपकी निकल के आएगी थ्री। ठीक इसी तरीके से नीचे वाले के लिए करेंगे नंबर ऑफ वेज में, तो total number of particles three factorial, पहले में वन फैक्टोरियल, दूसरे में दो फैक्टोरियल, और फिर से बच्चों चीज़ वही बन रही है, इसका भी आंसर थ्री। तो टोटल नंबर ऑफ वेज की बात करें तो थ्री प्लस थ्री बच्चों आपका क्या आएगा, टोटल बात करें, टोटल बात करें तो थ्री प्लस थ्री आपके पास क्या आएगा, six total number of ways आपके निकल कर आएंगे। क्लियर? इस तरीके से जो इसका करेक्ट आंसर है वो क्या है, सिक्स है। चलिए करेक्ट आंसर भी लिख देते हैं यहाँ पर। तो करेक्ट आंसर की बात करें तो वो सिक्स है। क्लियर? ठीक है बच्चों, तो ये आपसे यहाँ पर पूछा हुआ था। इस तरीके से क्वेश्चंस GATE में काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस एग्जाम में आए हुए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, बहुत ही मज़ेदार है, GATE 2019 का पेपर। चलिए आपके लिए यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया हुआ है, चलिए ध्यान से रीड कीजिए इसको जरा। ठीक, इसको अगर आप रीड करेंगे तो आपको समझ में आएगा कुछ यहाँ पर क्या बोला है। देखिए स्पेक्ट्रोमीटर का क्वेश्चन है, स्पेक्ट्रोस्कोपी कह सकते हैं आप सिंपल लैंग्वेज में। In a four hundred five, in a four hundred megahertz one H N M R spectra spectrometer आप प्रोटॉन रेजोनेट कर रहा है आपका फिफ्टीन हंड्रेड सिक्सटी हर्ट्ज पे, higher than that of tetramethyl silane. ठीक है, और टेट्रामिथाइल सिलेन जो है बच्चों वो जीरो हर्ट्ज पर जीरो पीपीएम पे शिफ्ट है। मतलब बात करें तो वो रेजोनेट कर रहा है फिफ्टीन हंड्रेड सिक्सटी हर्ट्ज पे, सिंपल लैंग्वेज में। बात खत्म। ठीक है, चलिए आगे चलिए। ठीक, the chemical shift value of this proton is in PPM. तो केमिकल शिफ्ट की वैल्यू आपको निकालनी है। केमिकल शिफ्ट की वैल्यू निकालने का बहुत ही सिंपल तरीका होता है, आप सबको पता है। चलिए देखिए क्या है, चलिए बता देते हैं।
तो केमिकल शिफ्ट की वैल्यू अगर आपको पीपीएम में निकालनी है बच्चों तो दो फॉर्मूले लोग लगाते हैं, दोनों एक्चुअली सेम ही फॉर्मूले हैं, आपको जो अच्छा लगे वो लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। देखिए क्या है, फ्रिक्वेंसी जिस पे वो रेजोनेट कर रहा होता है और एक इंस्ट्रूमेंट की फ्रिक्वेंसी, ठीक है बच्चों, फ्रिक्वेंसी जिस पे वो रेजोनेट कर रहा होता है, रेजोनेट कर रहा होता है, और एक फ्रिक्वेंसी जो इंस्ट्रूमेंट की होती है, ठीक। तो देखिए रेजोनेट फ्रिक्वेंसी की अगर बात करें तो हर्ट्स में, अगर ये दोनों यूनि-, दोनों को आप हर्ट्स में लेते हैं, ध्यान सुनिए, इसको भी हर्ट्स में लेते हैं, इसको भी हर्ट्स में लेते हैं, तब तो टेन की पावर नाइन से मल्टीप्लाई कीजिए। ध्यान सुनिए, इसको भी हर्ट्स में ले रहे हैं, इसको भी हर्ट्स में ले रहे हैं, तब तो टेन की पावर नाइन से मल्टीप्लाई कीजिए, तब आपका आंसर पीपीएम में आएगा। अरे क्लियर है बच्चों, तब आपका आंसर पीपीएम में आएगा, ठीक। मैं लिखता हूँ, देखो ध्यान से समझो, तब आपका आंसर पीपीएम में आएगा, या फिर, या फिर, या फिर देखो ध्यान से, मैं यहाँ लिख देता हूँ, मेंशन कर देता हूँ, नहीं तो बच्चे कई लोग फॉर्मूला, इसको भी आप हर्ट्स में लिखिए, इसको भी आप हर्ट्स में लिखिए, मतलब कहने का है दोनों को सेम यूनिट में लिखिए बस, और इंटू टेन की पावर नाइन किया है तो पीपीएम में आएगा। अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते कोई दिक्कत नहीं, लोगों ने और नए फॉर्मूले बनाए वो भी देख लो। क्या किया, टेन की पावर सिक्स नीचे लिए माइनस में, तो देखो आपका मेगा हर्ट्स है ना, मेगा हर्ट्स, और इन सब की टर्म में भी आप बना सकते हैं। तो देखो कैसे किया इन लोगों ने, तो हाँ यहाँ पर आप रखिए इसको हर्ट्स में और इसको रखिए मेगा हर्ट्स में, इस तरीके से भी बच्चों आप कर सकते हैं, इस तरीके से भी आप बच्चों कर सकते हैं। अरे क्लियर है बच्चों, ठीक है, इस तरीके से भी आप यहाँ कर सकते हैं, हर्ट्स में रखिए और मेगा हर्ट्स में रखिए, तब भी आपका आंसर करेक्ट यहाँ पे निकल जाएगा, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से भी आप निकाल सकते हैं। चलिए तो यहाँ पर हर्ट्स में रख दीजिए, देखिए 1560 हर्ट्स है ना, और यहाँ पर रख दीजिए बच्चों अपना आंसर क्या है, 400 मेगा हर्ट्स, ठीक। इसको बच्चों सॉल्व कर लीजिए तो आपका आंसर यहाँ डायरेक्टली पीपीएम में आ जाएगा 3.9, ठीक है, 3.9 पीपीएम आपका आंसर आ जाने वाला है। अरे क्लियर हुआ बच्चों, जल्दी बताओ, क्लियर है? तो इस तरीके से भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, इसमें कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। क्लियर? आई थिंक यहाँ पर शायद माइनस होगा, एक बार इसको चेक कर लेंगे, ठीक। चलिए तो इस तरीके से बच्चों आपका ये सारे क्वेश्चंस हो जाने वाले थे। चलिए आगे चलें, तो इस तरीके से ये सारे क्वेश्चंस आपके सामने। चलिए तो आपका दूसरा क्वेश्चन आ गया बच्चों, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। गैस फेज में आपको डाइपोल मोमेंट दिया है कंपाउंड एम एक्स का 3 एंगस्ट्रॉम, ठीक है, और आपसे कह रहा है कि 10.8 डायोप्टर उसका डाइपोल मोमेंट आ रहा है, इसका कंपाउंड जो भी आपका एम एक्स है, जिसकी लेंथ दी है बॉन्ड लेंथ 3 एंगस्ट्रॉम, ठीक। Ionic character in a gas phase, अगर ये गैस फेज में आ जाए तो आयनिक कैरेक्टर जो है एम एक्स का वो कितने परसेंटेज, ध्यान सुनो परसेंटेज उसने लगा दिया है, आंसर को राउंड ऑफ करना है 1 डेसिमल प्लेस तक, तो ये आपसे पूछा है, तो किस तरीके से इस क्वेश्चन को किया जाएगा। चलिए देखते हैं ध्यान से, समझते हुए आराम से। तो परसेंटेज ऑफ आयनिक कैरेक्टर निकालने का सबसे आसान तरीका ये होता है बच्चों, ये देखो कि आपका जो ऑब्जर्व डाइपोल मोमेंट आ रहा है वो कितना आ रहा है, ठीक है, और उसके नीचे डिवाइड में रख दो क्या, थ्योरेटिकल डाइपोल मोमेंट। थ्योरेटिकली अगर 100% करेक्टर होता आयनिक तो क्या डाइपोल मोमेंट आता, वो रख दो, इंटू हंड्रेड कर दो। ये सिंपल तरीका है। और ये जो फॉर्मूला आता है ये कहीं से नहीं, यूनिटरी मेथड से आता है। जैसे आपने कभी देखा होगा इतने ग्राम में इतना बन रहा है, तो वैसे ही ये फॉर्मूला भी आता है। चलिए तो देखिए फॉर्मूला लिख देते हैं सबसे पहले, आपको समझ में आ जाएगा। और फॉर्मूला बच्चों कुछ नहीं, यूनिटरी मेथड से आता है, समझा भी देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए तो यहाँ आपका म्यू ऑब्जर्व्ड, जो आपका डाइपोल मोमेंट ऑब्जर्व हो रहा होगा वो वाला, ठीक है, यूनिट सेम रखना चाहे coulomb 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 metre coulomb metre रखो या डिवाइड डिवाइड रखो, यूनिट सेम रखना है बस, ठीक है। और यहाँ पर म्यू थ्योरेटिकल इंटू हंड्रेड। तो अब आप देख लीजिए क्या है। तो म्यू ऑब्जर्व बच्चों क्या है, देखिए चलिए, तो म्यू ऑब्जर्व कैसे निकालेंगे, डाइपोल मोमेंट कैसे निकालते हैं, charge into displacement, charge into displacement, यानी कितना डिस्प्लेस हुआ है चार्ज उसी के बेस पे निकालते हैं डाइपोल मोमेंट। तो चलिए देखिए, चार्ज तो आपको बच्चों निकल गया, देखिए चार्ज इंटू डिस्प्लेसमेंट करके निकाला जाता है। तो अगर आप बात करेंगे बच्चों यहाँ पर, तो म्यू ऑब्जर्व आपको दिया है, आपको कोई मेहनत नहीं करनी, म्यू ऑब्जर्व आपको दिया ही है। कहाँ दिया है देखिए, 10.8 डायोप्टर, ओ डिवाई, डिवाई, ठीक है, 10.8 डिवाई, 10.8 डिवाई दिया है बच्चों, डिवाई। अब म्यू थ्योरेटिकल आपको निकालना पड़ेगा, म्यू थ्योरेटिकल आपको निकालना पड़ेगा। देखो म्यू थ्योरेटिकल निकालना पड़ेगा, तो अगर बच्चों एम एक्स टाइप कंपाउंड है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन ना, एक इलेक्ट्रॉन, मतलब इस पे माइनस चार्ज आ रहा होगा और इस पे प्लस वन चार्ज आ रहा होगा, मतलब देखा जाए तो एक इलेक्ट्रॉन की बात है ना। तो इस तरीके से एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, ठीक है। और बॉन्ड लेंथ कितनी दी है कंपाउंड की, 3 एंगस्ट्रॉम। तो नीचे लगाओ बच्चों चार्ज इंटू डिस्प्लेसमेंट, चार्ज रखो एक इलेक्ट्रॉन का 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, और डिस्प्लेसमेंट जो हुआ बच्चों 3 एंगस्ट्रॉम, यानी 3 into ten raise to power minus ten metre. बच्चों कैलकुलेशन सही से करना, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी कैलकुलेशन रहेगी। चलिए थोड़ा सही से लिख देते हैं इसको, तो आपका इस तरीके से हो जाएगा। देखिए इंटू हंड्रेड, अरे क्लियर हुआ बच्चों, यानी यहाँ तो नीचे कुलम मीटर आ रहा है और ऊपर डिवाइड दिया है, तो क्या करें बच्चों, वन डिवाई की वैल्यू रख दो। दिया है क्या, बिल्कुल दिया है। देखो वन डिवाई की वैल्यू दी है ना क्या, three point three three six into ten raise to power minus thirty coulomb metre रख दीजिए, यूनिट कैंसिल हो जाएगी, आपका सवाल हो जाएगा। चलिए तो डिवाई यहाँ से हटाएंगे, देखिए डिवाई हटा दिया, अब इसकी जगह जो वैल्यू है जो दी है हमको वो रख दीजिए, आपका परसेंटेज यानी करेक्टर निकल जाने वाला है। चलिए देखिए three point three three six into ten raise to power minus thirty, यानी three point three three six ठीक है, एक और थ्री लगा दीजिए, हाँ, into ten raise to power minus thirty coulomb metre. Unit का खेल देख लीजिए, बस यूनिट का खेल देख लीजिए, यूनिट देख लीजिए बच्चों, खेल यूनिट का, कुलम्ब और मीटर, कुलम्ब और मीटर कट गए। अब सारी कैलकुलेशन आपके सामने है, बिल्कुल इजी कैलकुलेशन है, कर लीजिए। माइनस थर्टी है ये, ठीक है, तो ये माइनस थर्टी है, तो इसको ध्यान से, ठीक, थर्टी है ये, ओके। तो कैलकुलेशन आपके सामने है, इसको कर लीजिए। देखिए ट्वेंटी नाइन बनेगा, टेन की पावर माइनस वन बनेगा, सब कुछ कैंसिल होकर देखिए क्या होने वाला है, ये कैंसिल होगा, ये कैंसिल होगा और ये कैंसिल होगा, ठीक है, टेन की पावर माइनस वन बनेगा और एक ये कैंसिल हो जाएगा। तो आपकी जो कैलकुलेशन फाइनल बचेगी देख लीजिएगा, one zero eight into three point three three six upon one point six into three के आसपास बचेगी। तो इसको भी अगर अप्रोक्सीमेटली काट देंगे तो भी आपका आंसर बच्चों यहाँ पर निकल कर आ जाने वाला है, ठीक है। चलिए, तो इस तरीके से अपनी कैलकुलेशंस को एक बार चेक कर लीजिएगा, आपका आंसर यहाँ पर निकल कर आ जाने वाला है। चलिए, तो आपका आंसर यहाँ पर क्या आने वाला है, अप्रोक्सीमेटली अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर बच्चों सेवेंटी फाइव पॉइंट कुछ आएगा, आई थिंक वन आएगा। चलिए एक बार इसको कैलकुलेट कर लीजिए, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा। चलिए कैलकुलेट कर लीजिए इसको, ठीक है बच्चों, तो आपका आंसर यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्ट निकल कर आ जाने वाला है। One point six into three इन सबसे डिवाइड करके सेवेंटी फाइव पॉइंट वन परसेंट के आसपास आएगा। वन डेसिमल पूछा है तो आप अपना आंसर लगा सकते हैं सेवेंटी फाइव पॉइंट वन या सेवेंटी फाइव पॉइंट टू भी आप लगा दीजिएगा तो भी गलत नहीं होगा, रेंज अच्छी खासी दी थी, ठीक है। चले आगे देखें बच्चों, इस तरीके से यह परसेंटेज ऑफ आयनिक कैरेक्टर पे क्वेश्चन था। रेंज इसमें ठीक ठाक थी, सेवेंटी फोर पॉइंट जीरो से सेवेंटी सिक्स पॉइंट जीरो तक थी, तो उसकी कोई टेंशन नहीं थी, ठीक है। आपका आंसर सेवेंटी फाइव पॉइंट वन यहाँ पर कैलकुलेशन से आएगा, क्योंकि वन डेसिमल प्लेस पूछा है तो वन डेसिमल तक देना, टू डेसिमल लगाया तो आपका आंसर सही भी होगा तो भी कट जाएगा, ठीक है बच्चों। चलें आगे नेक्स्ट देखें। इस तरीके से गेट में क्वेश्चन थे टू थाउजेंड नाइनटीन में Physical Chemistry के। हमेशा Physical Chemistry का पेपर का लेवल काफ़ी अच्छा रहता है बच्चों, ठीक है। कंसेप्चुअल क्वेश्चन होते हैं, थोड़ा कैलकुलेटिव भी रहता है, लेकिन क्वेश्चन ईजी होते हैं। अगर आप एक दो बार पी वाई क्यू को सही से एनालिसिस करके जाएँ, उनको सही से समझ के सॉल्व करके जाएँ, तो आपसे गेट के क्वेश्चंस बन जाएंगे। चलिए चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। तो ये बच्चों आपके सामने थर्टीन्थ क्वेश्चन आया है। ये क्वेश्चन अगर हम बात करें तो थोड़ा लेंदी आप कह सकते हैं बिल्कुल, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन बहुत अच्छा है, लेंदी क्वेश्चन कह सकते हैं, क्वांटम का क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन को रीड करते हैं और समझते हैं इसको कैसे निकाला जा सकता है।
चलिए देखिए, तो यहाँ आपको कहा है, सपोज कीजिए आपका wave function one D system का दिया है, वन डायमेंशनल वेव फंक्शन आपको दिया है, ठीक है। क्या दिया है, psi is equal to sine k x into e की पावर थ्री आई के एक्स, ठीक है। एक्स पे करके लिखा है, ई एक्स पी करके लिखा है, मतलब, मतलब है ई की पावर में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। In an experiment measuring the momentum, आपको क्या मेजर करना है, मोमेंटम मेजर करना है सिस्टम का, okay. One of the expected outcome, इनमें से क्या एक्सपेक्टेड है जो आउटकम आ सकता है। तो जनरली बच्चे ये सोचते हैं कि मोमेंटम की बात करें तो वन डी बॉक्स वगैरह में जीरो आ जाता है, बच्चों ऐसा नहीं होता है। वेव फंक्शन बदल दिया है ना, तो आपको चीज़ें समझनी पड़ेंगी। चलिए, तो इसके हिसाब से क्या वेव फंक्शन के हिसाब से क्या मोमेंटम आएगा, तो यहाँ पर अगर बात करें तो एक्सपेक्टेशन वैल्यू जो है मोमेंटम की वही पूछना चाह रहा है, ठीक है, वही पूछना चाह रहा है। तो हमें सिंपल भाषा में बात कहें तो बच्चों हमसे ये पूछ रहा है एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम, और वन डी है तो मतलब एक्स डायरेक्शन में है, सिर्फ पी एक्स मान लीजिए, ठीक है। तो ये आपसे पूछ रहा है तो ये कैसे निकाला जाएगा। देखिए इसको निकालने का सबसे आसान तरीका है क्या, साई स्टार इंटू इस पी वाले ऑपरेटर जो पी है यानी मोमेंटम, मोमेंटम का ऑपरेटर जो होता है उसका क्या होता है, minus iota h cross d by d x, क्योंकि एक ही डायरेक्शन की बात हो रही है, वन डायमेंशन में फंक्शन है, तो यहाँ पर उसका ऑपरेटर बात करें तो पी ऑपरेटर या पी एक्स ऑपरेटर लिख दीजिए, जो भी कहे चल जाएगा, क्लियर है, क्योंकि वर्ड नहीं बॉक्स है। और यहाँ बात करें तो psi into d x into d x, तो इस तरीके से बच्चों इसको आप कर सकते हैं, psi into psi star into p into d x, तो इस तरीके से आपको ये करना होता है। चलिए, तो इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो इस तरीके से अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आपका क्या आने वाला है, यहाँ से देखिए यहाँ पर आपका क्या आने वाला है, तो यहाँ पर जो आपका बच्चों आने वाला है, ध्यान से देखिए, तो यहाँ आपका आ जाएगा साई स्टार, ठीक है। आई थिंक साई स्टार बच्चों यहाँ पर नहीं, यहाँ पर है, तो इसको ठीक कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो नीचे आता है बच्चों psi into psi star into d x, तो इसकी वैल्यू ही बच्चों आपको सॉल्व करनी है और इससे आपका आंसर पूरा का पूरा आ जाने वाला है। तो बस इसी की बच्चों आपको वैल्यू सही से सॉल्व करनी है, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए पी एक्स की वैल्यू क्या है, minus iota h cross d by d x, और साई स्टार बच्चों इसका अगर आप कॉन्जुगेट करेंगे, साई स्टार करेंगे तो देखिए क्या वैल्यू आएगी, ई की power minus three iota k x. क्यों, ये जो वैल्यू प्लस में है ये माइनस में हो जाएगी, कॉन्जुगेट किया, ये ऐसे ही रहेगा, रियल पार्ट ऐसे ही रहेगा, यानी साइन के अंदर के एक्स, तो ये आ जाएगा बच्चों। और यहाँ से माइनस आयोटा एच क्रॉस आएगा डी बाई डी एक्स, तो माइनस आयोटा एच क्रॉस, देखिए चलिए सॉल्व करते हैं, एक एक करके सॉल्व करेंगे। एक्सपेक्टेशन वैल्यू देखिए साई की वैल्यू बच्चों रख दीजिए, साइन के एक्स, ई की पावर में रखिए पहले, देखिए ध्यान से, three i k x into sine k x, ध्यान से करना बच्चों, यहाँ पे गलती मत करना। और यहाँ रखिए पहले minus iota h cross d by d x, और यहाँ पर बच्चों अपना साई स्टार जो कि आपका आ रहा है ई की पावर, देखिए ध्यान से, यहाँ गलती मत करना, ई की power minus three iota k x into sine k x, ठीक है बच्चों। इस तरीके से इसको पहले डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, यानी प्रोडक्ट रूल लगने वाला है फर्स्ट और सेकंड करके, फिर उसके बाद बच्चों उसकी मल्टीप्लाई करनी है। लेकिन इस पूरे प्रोसेस में अगर आप कुछ नोटिस कर पा रहे हैं तो माइनस आयोटा एच क्रॉस जो है वो कांस्टेंट है, तो उसको मैं बाहर ले सकता हूँ, ठीक है, उसको मैं बाहर ले सकता हूँ। और प्लस नीचे ये जो चीज़ दी है ये बच्चों नीचे रहने वाली है, तो नीचे वाली चीज़ को अगर मैं लिखूँ यहाँ पर सिंप्लीफाई करके तो आप देख पा रहे होंगे, देखिए साई इंटू साई स्टार की मल्टीप्लाई कीजिए जरा, ई की पावर यहाँ प्लस में है, यहाँ ई की पावर माइनस में है, ई की पावर वाली चीज़ आपकी कैंसिल हो जाने वाली है, यानी ई की पावर जीरो बचेगा, ई की पावर जीरो मतलब वन, ठीक है। तो ई की पावर कैंसिल होगी और साइन और साइन आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो आप अगर देख पा रहे हैं, नोटिस कर पा रहे हैं, तो ये साइन स्क्वायर के अंदर के एक्स होगा, ये आपका नीचे आएगा। अरे क्लियर है बच्चों, लेंथी क्वेश्चन था, मैं पहले बता रहा हूँ, ठीक, लेंथी क्वेश्चन था लेकिन मज़ेदार क्वेश्चन था। इस तरीके से ये पूरा एक्सप्रेशन आएगा। अब इसको जरा आगे सॉल्व करते हैं। तो अपना मेन काम है डिफ्रेंशिएशन, अपना मेन काम है डिफ्रेंशिएशन इस वाले पार्ट का, और इसके आगे फिर इसको सॉल्व करेंगे। चलिए तो देखते हैं बच्चों, तो देखिए एक्सपेक्टेशन वैल्यू पी की यहाँ पे आपको देखने को मिला ई की power three iota k x into sine k x, और यहाँ से अगर बच्चों आप नोटिस कर पाए तो माइनस आयोटा एच क्रॉस तो मैंने कॉमन ले लिया, और नीचे आप देख पा रहे हैं, अगर नोटिस कर पा रहे हैं तो sine square k x d x बचेगा सिर्फ, ठीक है। और यहाँ डिफ्रेंशिएशन वाला पार्ट रहेगा बच्चों, देखो ध्यान से, एक भी स्टेप मिस नहीं कर रहा हूँ, जिससे आपको सारी चीज़ें समझ में आए। D by d x e की power minus three iota k x into sine के अंदर के एक्स, क्लियर है बच्चों। तो इस पूरे का पहले तो क्या करो, डिफ्रेंशिएशन करो, इस पूरे का क्या करो पहले डिफ्रेंशिएशन, फिर जो लास्ट में जो आपका आंसर आएगा उस पूरे का क्या रहेगा, इंटीग्रेशन रहेगा। अरे क्लियर है बच्चों, ठीक है। इस तरीके से बच्चों आपका ये पूरा रहने वाला है। क्लियर। वहां भी पीछे एक डीएक्स रह गया था, लगा लेना, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, इंटीग्रेशन का डीएक्स है वो, ठीक है। गलती मत करना, इस डीएक्स से उस डीएक्स को काटना मत, इसीलिए मैंने पीछे वो डीएक्स नहीं लिखा था, कई बच्चे आए गलतियां कर देते हैं। चलिए तो डिफ्रेंशिएशन अपना मेन काम है, डिफ्रेंशिएशन अपना मेन काम है, तो चलिए डिफ्रेंशिएशन करते हैं बच्चों। चलिए तो डिफ्रेंशिएशन करते हैं। देखिए d by d x.
e की power minus three iota k x into sine का के एक्स। तो इसका डिफ्रेंशिएशन कीजिए बच्चों, चलिए इसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं बच्चों। देखिए तो ये डिफ्रेंशिएशन है बच्चों आपके सामने। तो यहाँ ये फर्स्ट फंक्शन, ये सेकंड फंक्शन, आपको जो अच्छा लगे वो मान लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। चलिए तो देखिए फर्स्ट फंक्शन को रखिए e की power minus three iota k x, वैसे ही सेकंड फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन के इंटू, देखो ध्यान से, साइन का करोगे तो कॉस हो जाएगा और के एक्स का करोगे तो के हो जाएगा। तो आपका डिफ्रेंशिएशन क्या आएगा, के इंटू कॉस के अंदर के एक्स। अरे क्लियर है बच्चों, देखो स्टेप बाय स्टेप किया है बिल्कुल, ठीक है। इसी तरीके से इसके आगे जाओगे तो अब सेकंड फंक्शन को चुपचाप रख दो और फर्स्ट फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन कर दो। तो फर्स्ट फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन करोगे यानी e की पावर माइनस का, तो e की पावर माइनस एक्स का डिफ्रेंशिएशन मतलब e की पावर माइनस एक्स, और उसका अंदर का डिफ्रेंशिएशन यानी minus three iota k x का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो minus three iota k multiply में बाहर आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं जरा, यहाँ पर मल्टीप्लाई में माइनस थ्री आयोटा के आ जाएगा और इनटू में e की power minus three iota k x तो है ही है। तो ध्यान से देखिए बच्चों, e की power minus three iota k x दोनों जगह से कॉमन आने वाला है, अरे हाँ या ना, ठीक है, दोनों जगह से कॉमन आने वाला है और उसके अंदर बचेगा के कॉस के एक्स, ठीक है, माइनस का sine k x into three iota k. चलिए लिख देते हैं ध्यान से, आराम से करना है बच्चों, जल्दबाजी नहीं। ई की power minus three iota k x bracket के अंदर के कॉस के अंदर के एक्स माइनस के अंदर थ्री साइन के एक्स, ठीक है, और यहाँ पर उससे पहले आयोटा और के भी लिख देते हैं क्योंकि वो भी इसके साथ मल्टीप्लाई में है। चलिए तो minus three iota into k into sine के अंदर के एक्स, तो ये बच्चों आपका पूरा इस तरीके से बच रहा है। अरे क्लियर हो बच्चों, तो डिफ्रेंशिएशन करके आपका फंक्शन क्या आ रहा है, उसके अंदर एक ई की पावर माइनस पावर आ रही है, ई के अंदर माइनस पावर वाली चीज आ रही है, इंटू ये चीज आ रही है। और आप देखें यहाँ पर ई की पावर प्लस पावर में है, देखिए ध्यान से समझिए बच्चों, नोटिस कीजिए यहाँ पर ये ई की पावर माइनस में और ये ई की पावर प्लस में, जब दोनों आपस में मल्टीप्लाई होगी, आप मल्टीप्लाई क्यों कर सकते हैं, क्योंकि मैंने डिफ्रेंशिएशन कर दिया है इसका, इसलिए पहले नहीं कर सकते थे, पहले नहीं कर सकते थे। कई बच्चे इसकी मल्टीप्लाई पहले कर देते हैं फिर डिफ्रेंशिएशन करते हैं, गलत हो जाता है। आपको इस पूरे पे डी बाई डी एक्स लगाना था, ठीक है, इस पूरे पे डी बाई डी एक्स लगाना था, ठीक है। चलिए तो अब मल्टीप्लाई कर सकते हैं बच्चों, तो अब इससे मल्टीप्लाई करेंगे, कैंसिल आउट हो जाएगा, आपके पास एक साइन के एक्स बाहर बचेगा और ये चीज़ आपको बचेगी। तो देखते हैं जरा क्या क्या बचेगा, उसको हाईलाइट कर देता हूँ। तो आपके पास बच्चों एक ये चीज़ बचेगी, इंटीग्रेशन में ऊपर, और एक ये चीज़ बचेगी इंटीग्रेशन में ऊपर मल्टीप्लाइड में। ये दो चीज़ें बच्चों आपकी इंटीग्रेशन में बचने वाली हैं। चलिए, और नीचे जो चल रहा है बच्चों उसको चलने दीजिए, उससे कोई मतलब नहीं है। अभी देखिए अब आ जाते हैं एक्सपेक्टेशन पी पे, तो ऊपर आ जाएगा बच्चों माइनस आयोटा एच क्रॉस, तो चुपचाप बाहर ही रखिए, ठीक है, और ई की पावर वाली चीज़ें कैंसिल, तो साइन के एक्स की मल्टीप्लाई इससे कर दी है, देखो ध्यान से इससे कर दी है, तो यहाँ पर के आ गया है और यहाँ पर कॉस के एक्स आ गया है। अरे क्लियर है बच्चों, है ना। फिर साइन के एक्स की इनसे मल्टीप्लाई कर दी है, तो आपका आंसर यहाँ पे माइनस थ्री आयोटा के, और साइन के एक्स जो हो गया बच्चों क्या हो गया, साइन स्क्वायर के एक्स हो गया है। क्लियर है बच्चों। तो इस तरीके से आपका ये पूरा यहाँ पर बन चुका है। तो अगर मैं इंटीग्रेशन साइन को अलग अलग कर दूं तो इस तरीके से ये पूरा डिस्ट्रीब्यूशन हो चुका है। चलिए चलिए बच्चों देख लीजिए, तो इस तरीके से ये पूरा डिस्ट्रीब्यूशन हो चुका है। अब आपको इस क्वेश्चन में कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। क्या, देखिए ध्यान से, ये वाला जो इंटीग्रल पार्ट है ये तो आपका जीरो हो जाएगा, ये वाला इंटीग्रल पार्ट जीरो हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि अगर आप लिमिट लेंगे minus A to A, one D box के लिए जनरली ऐसे ही लिमिट लेते हैं, तो वन डी बॉक्स के लिए अगर आप इस तरह से लिमिट लेंगे, ठीक है, गुड इवनिंग बच्चों, तो ये आंसर आपका जीरो हो जाएगा ऑड फंक्शन की वजह से, और ये आपका इंटीग्रल जो बन रहा है ये नीचे वाले इंटीग्रल से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो आप अगर इसको पूरा फाइनली देख पाएंगे, ठीक है, तो आपको ये आंसर क्या आने वाला है, देखिए जरा इसको सॉल्व कर लीजिए। तो आपको आंसर यहाँ पर ठीक three iota square h cut k आपको मिलेगा, तो आपका answer minus three h cut k आ जाएगा। ठीक है, ये शायद माइनस में इसलिए आ रहा है क्योंकि मे बी साई स्टार वो होता है वहाँ पर, ठीक है, हाँ ओके, यहाँ साई स्टार होता है बच्चों, तो ये पूरा आंसर बस आपका माइनस से पलट जाएगा। ठीक है, यहाँ साई स्टार होगा, यहाँ साई होगा, एक बार उसको चेक कर लीजिएगा, बाकी इससे कोई फर्क ज़्यादा यहाँ पे पड़ने वाला नहीं है। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर जो आपको जो करेक्ट आंसर मिलने वाला है वो थ्री एच कट के मिलेगा। क्लियर है? ठीक है, थ्री एच कट के आपका आंसर यहाँ पे क्लियर आने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। चलिए बच्चों फोर्टीन्थ क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। फोर्टीन्थ क्वेश्चन बच्चों केमिकल काइनेटिक्स के ऊपर पूछा गया क्वेश्चन था, ये बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन था। अब क्वेश्चन पढ़ने में ही इतना टाइम लग जाएगा, और उसके बाद बच्चों इसका फॉर्मूला याद रखते हैं कई लोग तो, कई लोग तो इसका फॉर्मूला याद रखते हैं, और फॉर्मूले अगर भूल गए एग्जाम में तो ये क्वेश्चन छूट जाता है। तो फॉर्मूला याद नहीं रखना है बच्चों, बिना फॉर्मूले के भी इस क्वेश्चन को किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है इस चीज़ को आज मैं आपको इतने बढ़िया तरीके की ट्रिक से सिखाऊंगा कि आप कभी चीज़ को भूल नहीं पाएंगे। चलिए, बहुत ही मज़ेदार ट्रिक है इस क्वेश्चन के लिए, पैरेलल रिएक्शंस के लिए बहुत ही अच्छी ट्रिक है, है ना। चलिए देखते हैं क्या है वो ट्रिक।
बहुत मज़ेदार है बच्चों, नहीं तो इसका फॉर्मूला आप देख के ही डर जाएंगे, बहुत बड़ा सा होता है और कई बच्चे तो याद भी रखते हैं, ठीक है। चलिए अच्छी बात है, याद रहता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, अगर नहीं भी याद रहता है तब भी इसको किया जा सकता है। कैसे होने वाला है इसको समझेंगे जरा। देखिए, consider the following two parallel irreversible reaction. यहाँ पे जो वर्ड बोल दिया ना बच्चों, इसी से दिल खुश हो गया मेरा। इरिवर्सिबल रिएक्शन बहुत अच्छे हैं, यानी रिवर्स नहीं जाने वाली है रिएक्शन, बात खत्म। ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे समझ में आएगा, ट्रिक के लिए काम करेगा। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, टेम्परेचर टी है, के वन और के टू रेट कॉन्स्टेंट है बच्चों। देयर वैल्यूज आर, वैल्यूज दे रखी है, क्या दी है, के वन जो है आपको फाइव इंटू टेन की power minus two, rate constant first order के लिए। सेकंड, सेकंड जो रिएक्शन है वो भी फर्स्ट ऑर्डर की ही है, रेट कांस्टेंट आपको फिफ्टीन इंटू टेन की पावर माइनस टू मिनट दिया है, ठीक है, है ना। चलिए ये मिनट इनवर्स होगा, I think rate constant first order है तो मिनट इनवर्स होगा, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, चलिए आगे देखते हैं। रिस्पेक्टिवली एट टेम्परेचर टी, है ना, और if the initial concentration of the reactant P, initial concentration बच्चों पी की आपको दे दी है फोर मोल पर लीटर, मतलब फोर मोलर बात कह लीजिए सिंपल सी भाषा में। चलिए देखिए आगे देखते हैं, then the concentration of the product R after ten minute, दस मिनट के बाद आर की क्या कंसंट्रेशन होगी। देखिए ये है बच्चों आर आपका, इसकी टेन मिनट के बाद क्या कंसंट्रेशन होगी ये हमसे पूछ रहा है, ये हमसे पूछ रहा है बच्चों। अब बच्चे फॉर्मूला याद करके जाते हैं, लगाते हैं, निकाल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। पैरेलल रिएक्शन को समझ लीजिए ना, फॉर्मूला याद करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए समझिए जरा इस बात को कैसे समझा जा सकता है। देखिए आपने सिंपल फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन पढ़ी है, ए से पी जा रहा होता है या ए से बी जा रहा होता है, तो सिंपल फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन आपने पढ़ी है, तो उसी तरीके से इसको भी समझिए ना, इसमें पैरेलल जा रहा है तो कोई बात नहीं ना बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए ध्यान से समझिए, देखिए तो अब बात को समझिए, देखिए तो ध्यान से सुनिए, जिस तरीके से आपने पढ़ा है याद रखिए, देखिए एक ए से पी जा रहा होता है तो आपने फर्स्ट ऑर्डर के लिए बच्चों पढ़ी होती हैं चीज़ें, अगर आपको थोड़ा सा याद है फर्स्ट ऑर्डर के लिए अगर आपने चीज़ें पढ़ी होती हैं, ए से प्रोडक्ट, यहाँ प्रोडक्ट लिख देते हैं, नहीं तो आप उस पी से कंपेयर करने लग जाएंगे। ए से आपका प्रोडक्ट जा रहा होता है फर्स्ट ऑर्डर के लिए, तो आप कैसे इस चीज़ को याद रखते हैं, आपका जो रेट होता है वो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पे डिपेंड कर रहा होता है फर्स्ट ऑर्डर से, है ना। तो इसका मतलब आपने ये रिलेशन पढ़ा था, A is equal to A naught E की पावर माइनस के टी, अरे हाँ या ना बताओ जल्दी बच्चों। और वो होता था इस रेट का कांस्टेंट, ये वाला, यहाँ पर एक ही चल रहा है। अब हो क्या रहा है बच्चों, यही वाली चीज़ जो है, ध्यान से सुनो, यही वाली चीज़ एक नहीं दो प्रोडक्ट बना रही है, एक नहीं दो प्रोडक्ट बना रही है, तो रेट कांस्टेंट क्या हो जाएंगे, आपस में ऐड हो जाएंगे। चलिए समझाते हैं इस बात को, समझिए इस चीज़ को समझ जाएंगे ना बच्चों, मजा आ जाएगा, सच बता रहा हूँ, कहीं नहीं मिलने वाला ये कॉन्सेप्ट आपको, पूरी जगह ढूंढ लीजिएगा, चलिए कहीं नहीं मिलेगा। चलिए देखिए पी से क्यू जा रहे हैं और पी से आर जा रहे हैं, दो रेट कांस्टेंट है बच्चों, देख लो के वन है इसका और के टू है इसका, दोनों ही सुन लीजिए बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है, गलती नहीं करनी है। दोनों ही रिएक्शन जो जा रही है पी से क्यू और पी से आर, वो दोनों फर्स्ट ऑर्डर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है, डेरिवेशन में बोला जाता है दोनों ही फर्स्ट ऑर्डर है। तो मैं बोल देता हूँ पहली रिएक्शन भी फर्स्ट ऑर्डर है, ठीक, दूसरी रिएक्शन भी बच्चों फर्स्ट ऑर्डर है। अगर ऑर्डर अलग होगा तो मत कर देना ये गलती, तब मत लगा देना ये ट्रिक या जो भी मेथड मैं बताने जा रहा हूँ, ठीक, दोनों फर्स्ट ऑर्डर है। अब लगाओ दिमाग, देखो अब लगाओ दिमाग। चलिए फर्स्ट ऑर्डर है तो के वन और के टू। तो अगर बात करें बच्चों दोनों को, मान लेते हैं क्यू और आर प्रोडक्ट बन रहा है, हम मान लेते हैं दोनों का जो ओवरऑल रेट कांस्टेंट आएगा वो क्या आएगा, K one plus K two आएगा कि नहीं, हाँ या ना। इधर के वन स्पीड से बन रहा है प्रोडक्ट, इधर के टू स्पीड से बन रहा है, तो टोटल अगर मैं बात करूं तो दोनों एक साथ ही तो बन रहे हैं ना, अगर पैरेलल चल रहे हैं तो टोटल रेट क्या हुआ बच्चों, K one plus K two हुआ, हाँ या ना। तो कुछ नहीं बच्चों, यहाँ पर रिएक्टेंट क्या है, पी है, समझो बात को, बहुत मज़ा है इसमें। रिएक्टेंट क्या है आपका, पी है, है कि नहीं। तो ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन से घट रहा है, तो मतलब इसकी कंसंट्रेशन की बात मैं कर सकता हूँ फर्स्ट ऑर्डर की टर्म में। तो अगर मैं बात करूँगा बच्चों तो यहाँ पे बहुत ही मज़ेदार पॉइंट निकल के आने वाला है, देख लो ध्यान से। कंसंट्रेशन पी की किसी भी टाइम पर कैसे निकाल सकता हूँ, कैसे निकाल सकता हूँ, इनिशियल कंसंट्रेशन पी की, पी यहाँ बच्चों रिएक्टेंट है, याद रखना यहाँ रिएक्टेंट है, इनटू ई की पावर, इनटू ई की power minus overall constant rate का, यानी के ओवरऑल, के ओवरऑल। अरे बात बताओ बच्चों, मजा आया कि नहीं? ये लगाएंगे, देखना इससे करेंगे, इससे करेंगे, पैरेलल रिएक्शन के लिए नए फॉर्मूले याद नहीं करेंगे, बहुत मज़ेदार तरीका है ये। देखिए पैरेलल रिएक्शन के लिए नए तरीके नहीं लगाएंगे, ये लगाएंगे, देखना बहुत मज़े से होगा, बहुत मज़े से होगा। यानी किसी भी टाइम पर मैं कंसंट्रेशन इस रिएक्टेंट के निकाल सकता हूँ बहुत ही ईजिली, ठीक है। ये लगाएंगे बच्चों, देखो ध्यान से, ठीक। तो चलिए ये निकाल लेते हैं। अभी इनिशियल कंसंट्रेशन क्या है बच्चों, चलिए टी इक्वल जीरो पे, देखिए बच्चों ध्यान से समझिए, टी इक्वल जीरो पे इसकी कंसंट्रेशन फोर मोलर है या फोर मोल है, मोलर छोड़िए मोल तो पता है, नंबर ऑफ मोल फोर मोल है, है ना। दस मिनट के बाद, दस मिनट के बाद इसकी क्या कंसंट्रेशन होगी निकाल सकते हैं कि नहीं, कैसे, ऐसे। चलिए निकालते हैं, चलिए बच्चों निकालते हैं जरा। देखिए आपके सामने थोड़ा फिगर सही से बना देते हैं जिससे आपको चीज़ें क्लियर हो जाए। पी से जा रहे हैं क्यू और पी से जा रहे हैं बच्चों आर, और यहाँ पर है आपका के वन और यहाँ पे है बच्चों आपका के टू, और के वन और के टू की वैल्यू भी लिख देते हैं आपके लिए फाइव इंटू टेन की पावर, चलिए देख लेते हैं क्या दिया था, फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू और फिफ्टीन इंटू टेन की पावर माइनस टू, ठीक है। मिनट इनवर्स है, यूनिट छोड़ दीजिए अभी, फिफ्टीन इंटू टेन की पावर माइनस टू। तो ये आपको के वन के टू दिया हुआ है। पी की वैल्यू अभी बच्चों आपको यहाँ लिखे है, देखिए टी इक्वल जीरो टाइम पर आपको फोर मोल दिए हैं, वॉल्यूम सेम ही रह रहा है, और टी इक्वल टेन मिनट पे बात करें तो यहाँ पर इसकी कंसंट्रेशन क्या होगी वो हमें निकालना है, है ना। फोर मोल पर लीटर या फोर मोलर कह लीजिए, जो चाहे आपको अच्छा लगे वो कह लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे देखते हैं।
चलिए बच्चों ध्यान से देखिए, तो अब आपको यहाँ नोटिस क्या करना है, इसको आप मोलर ही लिख लीजिए, कंफ्यूजन होगी नहीं तो आपको। चलिए अब आपको देखिए कंसंट्रेशन पी की निकालनी है दस मिनट के बाद, ठीक, तो दस मिनट के बाद निकालनी है तो इनिशियल कंसंट्रेशन क्या है, फोर मोलर है, ठीक है बच्चों। और ई की power minus overall constant, overall constant के ओवरऑल की बात करें तो K one plus K two, अरे समझ में आएगी नहीं, five plus fifteen into ten की पावर माइनस टू, तो ये हो गया ट्वेंटी इंटू टेन की power minus two minute inverse, unit लगाना हो तो लगाओ, ना लगाना हो ना लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तो यहाँ पर के ओवरऑल इंटू टाइम, तो देखिए जरा सॉल्व कीजिए, फोर इंटू ई की पावर माइनस के ओवरऑल ट्वेंटी इंटू टेन की पावर माइनस टू, और टाइम आपको मिनट दिया, देखिए यूनिट कैंसिल, सब कैंसिल हो जाएगा, ये आपका टू बचेगा, तो फोर अपॉन ई की पावर टू। इसको सॉल्व कीजिए बच्चों, जल्दी बताइए इसको सॉल्व करके। इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो पॉइंट फाइव फोर आपका आएगा। अरे जल्दी बता दो बच्चों, क्लियर है सबको? इसको सॉल्व करोगे तो point five four molar concentration आपकी बची। अरे समझ में आया बच्चों यहाँ तक? अभी लॉजिक समझना बच्चों, मजा आने वाला है। देखो पहले इनिशियल कंसंट्रेशन पी की, ध्यान से सुनिए, पहले जब टाइम जीरो मिनट था तो कंसंट्रेशन फोर मोलर थी, हाँ या ना? अब कंसंट्रेशन कितनी है बच्चों? Zero point five four molar है। कितनी कंसंट्रेशन यूज हो गई पी की, कितनी कंसंट्रेशन पी की यूज हो गई, जरा सब्ट्रैक्ट कीजिए तो ये अप्रोक्सीमेट थ्री पॉइंट एट सिक्स आ जाएगा। अरे हाँ या ना बच्चों, ठीक है, थ्री पॉइंट फोर सिक्स आ जाएगा, मतलब three point four six molar concentration of P use है ना बच्चों, कंसंट्रेशन three point four six molar P की यूज हो चुकी है। अरे हाँ या ना, है ना? तो मान लेते हैं बच्चों, देखो ध्यान से, एक और बढ़िया फॉर्मूला इंपॉर्टेंट, पैरेलल रिएक्शन के लिए दो चीज इंपॉर्टेंट है। ये जो Q और R जो आपके प्रोडक्ट बन रहे हैं, ये जो Q और R आपके प्रोडक्ट बन रहे हैं, इनकी कंसंट्रेशन का जो रेशियो आता है ना, वो रेट कांस्टेंट के रेशियो के बराबर आता है। याद रखना इस बात को, रेट कांस्टेंट की रेशियो के बराबर आता है। स्टोचियोमेट्री की बात यहाँ नहीं की क्योंकि यहाँ पर सारी स्टोचियोमेट्री लगभग वन वन है, तो यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं तो वो भी बता देते, ठीक है। चलिए ध्यान से देखना बच्चों, यहाँ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है, concentration Q upon concentration R की बात करें तो यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा के वन अपॉन के टू के बराबर, जिसका मतलब है फाइव इंटू टेन की power minus two upon fifteen into ten की पावर माइनस टू, कट कर दीजिए, ये वन बाय थ्री। इसका मतलब समझ में आया बच्चों, Q और R की कंसंट्रेशन का रेशियो वन बाय थ्री है। इसका मतलब क्या है, अगर Q प्रोडक्ट X कंसंट्रेशन बना है तो आपका R कंसंट्रेशन जो आई वो थ्री एक्स आई है। हाँ या ना बच्चों बता दो, मतलब समझो, मतलब समझो, मजा आएगा। ये अगर X कंसंट्रेशन यानी X मोलर बना है रिएक्शन में दस मिनट के बाद, तो ये जो बनेगा बच्चों ये थ्री एक्स मोलर बनेगा। अरे हाँ या ना, जल्दी बता दो बच्चों। क्लियर? कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ बच्चों? हर किसी को ये समझ में नहीं आएगा जल्दी, मैं जानता हूँ, लेकिन अगर एक बार समझ गए तो पैरेलल रिएक्शन के लिए कभी भी फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये मैं गारंटी से कह सकता हूँ, फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। चलिए, तो यानी उसका एक्स मोलर बन रहा है तो इसका थ्री एक्स मोलर बन रहा है, और दोनों जो बन रहे हैं बच्चों किससे बन रहे हैं? पी से बन रहे हैं। तो पी की कितनी कंसंट्रेशन यूज हुई? पी कितनी कंसंट्रेशन यूज हुई, मतलब 3.46 molar x plus three x के बराबर है। और अगर हम इसको सॉल्व करें तो four x is equal to three point four six के बराबर है। इसको सॉल्व कर दो बच्चों, आपका आंसर आ जाएगा। चलिए निकाल देते हैं, 3.46 डिवाइडेड बाय 4, तो यहाँ से बच्चों आपकी जो x की वैल्यू आएगी 0.865 आएगी। मतलब, मतलब क्यू की कंसंट्रेशन तो आ गई 0.865 मोलर, लेकिन हमसे बच्चों आर की पूछी है, 3 टाइम कर दीजिए, इसका आंसर आपके हाथ में है। चलिए, यानी आपसे आर की कंसंट्रेशन पूछी है, मतलब थ्री एक्स पूछा है, three into eight point six four five कर दीजिए बच्चों, ठीक है, point eight six four five कर दीजिए, आपका आंसर आपके हाथ में है, बिल्कुल बिल्कुल आपके कैलकुलेटर पे है, जल्दी से निकालिए zero point eight six four five, तो यानी 2.4 के आसपास कह लीजिए। अरे क्लियर हुआ बच्चों, जल्दी बताओ। तो कंसंट्रेशन आर की जो आपकी निकल कर आएगी, 3 टाइम कर दीजिए इसका, 2.6, 2.595 ऐसा कुछ आ रहा होगा, और इसको बात करा जाए 2 डेसिमल प्लेस तक तो आपका आंसर निकल जाएगा। अरे क्लियर हुआ बच्चों? तो ये पूरा कॉन्सेप्ट था, पूरा पैरेलल ऑर्डर होता क्या है, उसका मीनिंग क्या है, ये सारी चीज़ मैंने समझाई है एक एक करके। चाहे तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला लगा के बच्चों इस क्वेश्चन को किया जा सकता था, लेकिन उसमें मज़ा नहीं है, हर बार फॉर्मूले याद नहीं होते हैं। चलिए, तो इसका जो आंसर की बात करें तो 2.60 यहाँ पर आपका 2 डेसिमल प्लेस पर आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से भी पैरेलल ऑर्डर रिएक्शन के क्वेश्चन को किया जा सकता है। बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन था। मैं इसका फॉर्मूला बच्चों जनरली याद नहीं रखता हूँ, इसीलिए मैंने आपको बिना फॉर्मूले के बताया है। डायरेक्ट लंबा सा बड़ा सा फॉर्मूला होता है, पूरा फॉर्मूले में कॉन्सेप्ट और जो लॉजिक होते हैं वो सब यही थे जो मैंने आपको बताए। ठीक है, चलिए आगे देखें तो 2.60 इसका करेक्ट आंसर आएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चों। चलिए तो बच्चों आपके सामने आ चुका है ये वाला क्वेश्चन भी, फिफ्टींथ क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट और मज़ेदार क्वेश्चन। चलिए ये थर्मोडायनेमिक्स का क्वेश्चन है, थोड़ा सा ज़्यादा इक्विलिब्रियम भी है, थोड़ा सा इसमें मिक्स है, लेकिन मज़ेदार है। चलिए देखते हैं जरा इस क्वेश्चन को एक बार रीड करेंगे बढ़िया तरीके से। शेयर कर दो बच्चों, जितना शेयर करोगे उतना मजा आने वाला है, सेशन मज़ेदार होगा अभी, और अच्छे क्वेश्चन है और अच्छी ट्रिक्स हैं, बढ़िया बढ़िया तरीके हैं। चलिए कंसीडर द फॉलोइंग इक्विलिब्रियम, कह रहा है इक्विलिब्रियम को कंसीडर कीजिए, जहाँ पे SO2 गैस है और SO3 गैस है, O2 के बारे में बताया नहीं तो उसको लीजिए मत, सोचिए मत। चलिए कोई बात नहीं, वैसे तो गैस ही होगी। At 298 Kelvin standard molar enthalpy Gibbs free energy delta R G naught of SO2 gas का दिया है।
एसओ थ्री का दिया है, ठीक है, किलो जूल पर मोल में दिया है, okay. Value of the equilibrium constant आपसे पूछ रहा है केपी एट दिस टेम्परेचर आपका क्या आएगा। देखिए वो बोल रहा है कि दिस कुछ आएगा यहाँ पर into ten raise to power ten आएगा, ठीक है। राउंड ऑफ करना है अपने आंसर को नियरेस्ट इंटीजर पे। अरे क्लियर है बच्चों, नाउ राउंड ऑफ करना है अपने आंसर को नियरेस्ट इंटीजर पे। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इक्वेशन लिख लेनी है आराम से, और डेल्टा जी आपको जीरो कर देना है। डेल्टा जी बच्चों जीरो क्यों कर देना है, क्योंकि इक्विलिब्रियम पे बात हो रही है। जैसे ही डेल्टा जी जीरो करोगे इक्विलिब्रियम आएगा, वहाँ पे जो आपका रिएक्शन का जो रेशियो कांस्टेंट था वो आपका क्या बन जाएगा, केपी बन जाएगा, क्योंकि यहाँ प्रेशर के टर्म्स में बात हो रही है। चलिए समझाते हैं लिख के, देखिए delta G equal delta G naught, ये इक्वेशन सबको पता है, वेंट ऑफ होती है, plus R T L N Q, ये होता है बच्चों। एट इक्विलिब्रियम बच्चों ऐसे स्टेप बाय स्टेप सीखिए, समझिए, मजा आ जाएगा, एक बार देख लेंगे मजा ही आ जाएगा। चलिए इक्विलिब्रियम पे डेल्टा जी आपका जीरो, अरे क्लियर बच्चों, इक्विलिब्रियम पे डेल्टा जी आपका जीरो। स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए क्या होता है, डेल्टा जी आपका नेगेटिव होता है। चलिए उसे जान दीजिए, तो ये जीरो हो गया तो डेल्टा जी नॉट आपका minus R T L N, और ये जो क्यू है बच्चों ये आपका क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। अब ये बहुत कुछ भी हो सकता है बच्चों, कई बार ये के एस पी बनता है, कई बार ये के पी बनता है, कई बार ये के सी बनता है, डिपेंड करता है। यहाँ पे जो इक्विलिब्रियम चल रहा है वो प्रेशर की टर्म में बात कर रहे हैं, तो ये जो रेशियो कांस्टेंट बना है ये प्रेशर की टर्म में बात करेंगे, यानी के पी बोल दिया हमने इसको। अरे क्लियर है, ठीक। चलिए तो L N K P, L N K P, अरे क्लियर है, ठीक। अब आपसे बच्चों क्वेश्चन में कुछ है ही नहीं, क्वेश्चन में कुछ है ही नहीं, ये डेल्टा जी नॉट जो है ना बच्चों रिएक्शन के लिए ये आपको निकालना है। ये जो आपकी फाइनल रिएक्शन हो रही है ना, SO2 से SO3 में कन्वर्जन हो रहा है जो, उसके लिए आपको डेल्टा जी नॉट रिएक्शन का निकालना है, और वो आपको पता है, नहीं पता है तो हम बता देते हैं बच्चों, ध्यान से सुन लीजिए, ध्यान से सुन लीजिए क्या कैसे करना है। देखिए डेल्टा जी नॉट रिएक्शन के लिए, तो ये जो रिएक्शन दी है देखो ध्यान से, डेल्टा जी नॉट रिएक्शन के लिए यानी प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, प्रोडक्ट है आपका SO3 और रिएक्टेंट है आपका SO2, और O2 के लिए जनरली बच्चों जीरो मान के चलते हैं, तो दिया नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। देखिए तो SO3 का लिए बच्चों माइनस थ्री सेवेंटी वन, यहाँ से देखिए minus three seventy one kilo joule है बच्चों, किलो जूल में ही रख रहा हूँ मैं, ठीक, माइनस थ्री हंड्रेड क्योंकि वो SO2 है, माइनस का माइनस थ्री हंड्रेड, तो इसको अगर आप देखेंगे तो minus seventy one kilo joule per mole आपका आएगा। अरे क्लियर बच्चों, डेल्टा जी नॉट रिएक्शन का आ चुका है, आर है टी है, लेकिन यही बचना है बच्चों आपको, ले नेचुरल लॉग है, नेचुरल लॉग है, आपको यहाँ टेन की पावर में चीज़ें करी हैं, तो यहाँ पे सबसे पहले इस लॉग की बेस चेंज कर दो, नहीं तो बाद में परेशान हो जाओगे, हाँ या ना। इस लॉग की बेस चेंज नहीं किए परेशान रहोगे, ठीक है। चलिए तो डेल्टा जी नॉट निकालिए, तो ये minus seventy one kilo joule है, तो टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई कर दें, मतलब वन थाउजेंड जूल पर मोल।
अरे क्लियर है बच्चों, देख लो, जूल पर मोल क्लियर है। माइनस टू पॉइंट थ्री ज़ीरो थ्री क्यों लिखा, कौन बताएगा, कौन बताएगा? लॉग बेस टेन लानी है इसलिए लिखा, ठीक है। चलिए आर की वैल्यू रख दीजिए एट पॉइंट थ्री वन फोर, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जूल पर केल्विन पर मोल आएगा। केल्विन जैसे ही आप टेम्परेचर क्या दिया टू नाइन्टी एट आ गया, ये रहा टू नाइन्टी एट केल्विन टेम्परेचर है। जैसे ही आप टेम्परेचर रखेंगे टू नाइन्टी एट केल्विन, तो यहाँ जूल पर मोल जो है वो तो बच्चों यूनिट है, कैंसिल हो जाएगा। लॉग बेस टेन बच्चों, लॉग बेस टेन हो चुका है केपी के साथ। देख लीजिए बच्चों, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल क्लियर सारी चीज़ें आपके सामने है। यूनिट काटते हैं बच्चों, यूनिट काटते हैं, मजा आने वाला है। यूनिट को काटने और उड़ाने में मुझे बड़ा मजा आता है। Mole mole cancel, joule joule cancel, देख लीजिए कोई यूनिट नहीं बच रही है, माइनस से माइनस भी कैंसिल हो चुका है, आंसर आपका प्लस में ही आने वाला है। चलिए अब इसको सॉल्व करना है, यानी seventy one thousand divided by two point three zero three. चलिए देखते हैं, चलिए देखते हैं बच्चों, यानी आपका एल लॉग बेस टेन पे के पी जो आएगा वो आने वाला है seventy one thousand divided by eight point three one four into two point three zero three into, एक चीज़ और थी बच्चों नीचे मल्टीप्लाई में, चलिए देखते हैं जरा, टू नाइन्टी एट, बिल्कुल। चलिए ये आपको सॉल्व करना है बच्चों, बस ये आपको सॉल्व करना है। तो इसका आंसर जैसे ही आप सॉल्व करेंगे, चलिए सॉल्व करते हैं इसको, seventy one thousand divided by eight point three one four, तो ये हो जाएगा आपका इस तरीके से, और टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री भी है तो आपका आ जाएगा टोटल डिवाइड होके ट्वेल्व पॉइंट फोर फोर ये आपका मिलेगा। एक बार रीचेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो जैसे ही केपी को आप सॉल्व करेंगे टेन की power twelve point four four four, यहाँ से देखिए टेन की power twelve point four four four, तो ये आपको two point seven five into ten की पावर ट्वेल्व आपको मिलने वाला है, ठीक है। Two point seven five four into ten की पावर ट्वेल्व आपको मिलने वाला है। लेकिन आपसे ये नहीं पूछा गया है, देखिए आपसे क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिए, आपसे पूछा गया है, ध्यान से देखिए यहाँ पे टेन की पावर टेन किया गया है और इसके बाद यहाँ जो इंटीजर आ रहा है वो पूछा गया है। तो देखिए जरा ध्यान से देखिए, तो इसमें क्या कीजिए बच्चों, हंड्रेड से एक बार मल्टीप्लाई कर दीजिए, two seventy five point four into ten की पावर टेन। तो यहाँ जो आपका आंसर अब आएगा वो है आपसे पूछा गया, ये इंटीजर कर दीजिए, इंटीजर करेंगे तो आपका जो आंसर आएगा टू सेवेंटी फाइव आएगा। अरे क्लियर हुआ बच्चों, जल्दी बताओ मज़ा आया कि नहीं? क्वेश्चन इस तरीके से पूछे जाते हैं एग्जाम में, मज़ेदार मज़ेदार। चलिए टू सेवेंटी फाइव इंटू टेन की पावर टेन, तो यही आपसे पूछा था, नियरेस्ट इंटीजर कर दीजिए तो आपका जो फाइनल आंसर है वो टू सेवेंटी फाइव है। चलिए पीछे भी लिख देते हैं, जो आपका फाइनल आंसर है बच्चों टू सेवेंटी फाइव आपका आंसर आने वाला है। अरे क्लियर है बच्चों, नियरेस्ट इंटीजर पूछा था, टू सेवेंटी फाइव आएगा। तो गलती नहीं करनी, जल्दबाजी नहीं करनी, आराम से करना है, सारे क्वेश्चन सही हो जाएंगे। चलें बच्चों आगे।
चले बच्चों आगे, चलिए चलिए इसी तरीके से आगे चलते हैं, और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, जरा उनको भी देखते हैं। चलिए बच्चों सिक्सटीन क्वेश्चन आ गया है, इस क्वेश्चन को भी करेंगे। आपको यहाँ कह रहा है कंसीडर कीजिए इलेक्ट्रोकेमिकल सेल आपको दिया हुआ है, ठीक है, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल दिया है, ठीक, यहाँ पे मेटल है और ये एम आई टू, इस तरह से एम आई टू और एम एस, इस तरीके से आपको एक सेल बना के दिया है, ठीक। कहाँ आपसे कह रहा है एम आपका एक मेटल है, 298 केल्विन पे स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल्स आपको, ठीक है, दिए हुए हैं। देखिए ध्यान से, माइनस पॉइंट ट्वेल्व दिया है, एम टू प्लस से जब एम में जा रहा है, ठीक है, रिडक्शन पोटेंशियल दिया है मतलब, ठीक। इस तरीके से यहाँ देखेंगे तो यहाँ भी आपको रिडक्शन पोटेंशियल ही दिया हुआ है, अगर आप ध्यान से देख पाएंगे तो, क्योंकि यहाँ भी एम क्या है प्लस टू में है और यहाँ पे जीरो में, मतलब दोनों ही जगह रिडक्शन पोटेंशियल आपको दिया है और दो इलेक्ट्रॉन का चेंज है, मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन का चेंज की बात करें तो दो है, ठीक है, इनिशियल रिएक्शन में भी फाइनल में भी, मतलब दोनों हाफ सेल रिएक्शन की बात करें तो दोनों में ही दो इलेक्ट्रॉन का चेंज है, ठीक है, और फाइनल में भी दो इलेक्ट्रॉन का ही चेंज आएगा, मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की चेंज की बात करें तो दो आएगा इस रिएक्शन के लिए। अरे क्लियर है इस सेल के लिए। चलिए अब रिडक्शन पोटेंशियल के डेटा को देखिए तो ये डेटा जो है माइनस पॉइंट ट्वेल्व की वैल्यू जो है माइनस पॉइंट थ्री सिक्स से बच्चों बड़ी है। इसका मतलब क्या है, ये जो चीज़ है ये कैथोड की तरह काम कर रही होगी। अरे हाँ जल्दी बताओ, जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होता है उसी को तो हम कैथोड बना पाते हैं। इसका मतलब है माइनस पॉइंट ट्वेल्व जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा है यहाँ पर वो कैथोड की तरह काम कर रहा होगा। चलिए नहीं भी अगर होता तो भी कोई दिक्कत नहीं, सेल रिप्रेजेंटेशन तो पता है, देखिए सेल रिप्रेजेंटेशन दी है, दी है बच्चों, देखिए एम आई टू से एम आई कैथोड की तरफ ही लिखा हुआ है। नहीं पता डेटा से तब भी देखिए सेल रिप्रेजेंटेशन चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के कह रही है कि मैं कैथोड हूँ, मैं कैथोड की तरह एक्ट कर रही हूँ, देख लो। अरे क्लियर है बच्चों? तो आपके पास क्या दिक्कत है अब? कैथोड पता है, एनोड पता है, रिडक्शन पोटेंशियल पता है, ई नोट सेल निकल जाएगा कि नहीं? अरे मज़ेदार है कि नहीं? ई नोट सेल निकल जाएगा, क्या होगा ई नोट सेल निकाल के? चलिए अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। आपको टेम्परेचर कोफिशिएंट भी दिया है, बहुत अच्छे। एट दिस टेम्परेचर, इसी टेम्परेचर पे आपसे कह रहा है, ध्यान सुनिए, स्टैंडर्ड एंथैल्पी चेंज। स्टैंडर्ड एंथैल्पी चेंज का मतलब क्या है? तो डेल्टा एच नॉट. अरे हाँ है ना, एंथैल्पी में चेंज यानी डेल्टा एच नॉट, स्टैंडर्ड मतलब नॉट लगा दो, यानी टेम्परेचर 298 केल्विन है, हाँ है ना, ठीक है। तो यानी आपसे डेल्टा एच नॉट पूछा है रिएक्शन के लिए, जिसको उसने खुद बोला है क्या, डेल्टा आर एच नॉट. अरे हाँ यही पूछा है बच्चों, है ना। चलिए वो भी किलो जूल पर मोल में पूछा है, राउंड कर कह रहा है अपना आंसर को राउंड कर देना, टू डेसिमल प्लेस तक निकल जाएंगे। चलिए कोई बात नहीं। चलिए तो ये दिया है बच्चों, कैसे निकालें? तो आपको एक फॉर्मूला पता है बच्चों, अगर आप लोगों के पास याद है दिमाग में तो देखिए आपको एक फॉर्मूला पता है, क्या पता है?
Delta G equal delta H minus T delta S. अरे हाँ या ना बोल दो। अरे बच्चों आपको ये फॉर्मूला पता है, बिल्कुल पता है। स्टैंडर्ड कंडीशन पे इस फॉर्मूले का क्या हो जाने वाला है? स्टैंडर्ड कंडीशन पे डेल्टा जी आपका डेल्टा जी नॉट बन जाएगा, हाँ या ना? अरे हाँ क्लियर है, है ना, डेल्टा जी नॉट बन जाएगा। डेल्टा एच क्या बन जाएगा? डेल्टा एच नॉट बन जाएगा, delta H delta S naught बन जाएगा। मतलब 298 केल्विन या स्टैंडर्ड कंडीशन पे ये सारे ये ऐसे हो जाएंगे। अरे क्लियर है बच्चों, है ना। अब डेल्टा जी नॉट की वैल्यू कैसे निकालें, डेल्टा एस नॉट की वैल्यू कैसे निकालें? अगर इन दोनों की वैल्यूज को बच्चों ध्यान से समझो, मजेदार चीज, हमें ये कैलकुलेट करना है। अगर मैंने ये कैलकुलेट कर लिया और ये कैलकुलेट कर लिया तो डेल्टा एच नॉट निकालने से मुझे कोई नहीं रोक सकता, हाँ या ना बच्चों? डेल्टा एच नॉट निकालने से मुझे कोई नहीं रोक सकता। तो ये दोनों कैसे कैलकुलेट करें? इसका डायरेक्ट रिलेशन होता है ई के साथ, इसका भी आपने थर्मोडायनेमिक वेरिएबल में रिलेशन पढ़ा है। चलिए लिख देते हैं, निकाल देते हैं जल्दी से। तो सबसे पहले बच्चों डेल्टा जी नॉट निकालते हैं। सबसे पहले बच्चों डेल्टा जी नॉट की वैल्यू हम निकालते हैं। तो चलिए डेल्टा जी नॉट कैसे निकलने वाला है, बहुत ही सिंपल है। चलिए याद नहीं तो देख लीजिए, याद नहीं तो देख लीजिए कैसे यहाँ पर आपका डेल्टा जी नॉट निकलेगा। तो minus N F E naught cell, अरे हाँ या ना, ठीक है बच्चों। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन का चेंज मैं बता चुका हूँ, फैराडे आपको पता है 96500, नहीं पता तो देख लीजिए, उसने खुद दिया है वैल्यू, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, टेंशन नहीं लेनी है, सब दिया है। ई नॉट सेल बच्चों, अब तो बच्चों देख लो ई नॉट सेल बच्चों, ये कैथोड है, ये कैथोड का रिडक्शन पोटेंशियल है, समझ गए कि नहीं? ये एनोड का रिडक्शन पोटेंशियल है। या तो आप रिडक्शन पोटेंशियल की टर्म में कर लो, या तो आप ऑक्सीडेशन पोटेंशियल एनोड का ले लो, कर सकते हो कि नहीं। तो क्या होता है ई नॉट सेल बच्चों? ई नॉट सेल आपका होता है E naught cathode minus E naught anode, और इसमें दोनों रिडक्शन पोटेंशियल की टर्म में होने चाहिए, ठीक है। या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो, E naught anode plus E naught cathode, cathode का तो रिडक्शन पोटेंशियल रखना, एनोड का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल रखना, कुछ भी करना बच्चों आपका। चलिए तो ई नॉट सेल जो आएगा, देखिए E naught cathode minus E naught anode, अरे क्लियर है, दोनों रिडक्शन पोटेंशियल फॉर्म में रख देना या एनोड को ऑक्सीडेशन पोटेंशियल में रख देना, कोई दिक्कत नहीं है। आपका यहाँ से सॉल्व करके ई नॉट सेल जो आएगा, देखिए यहाँ निकाल देते हैं, ई नॉट सेल आपका आएगा, कैथोड का रिडक्शन पोटेंशियल माइनस पॉइंट बारह माइनस का माइनस पॉइंट छत्तीस, इसको सॉल्व करेंगे तो पॉइंट चौबीस आएगा वोल्ट में। तो डाल दीजिए बच्चों पॉइंट चौबीस वोल्ट यहाँ डाल दीजिए।
चलिए इसको सॉल्व कीजिए बच्चों, डेल्टा जी की वैल्यू आपकी निकल आएगी, ठीक है। यूनिट यूनिट हटाई दीजिए क्योंकि आपका आंसर तो डायरेक्ट ही आएगा सभी यूनिट को सेटिस्फाई करा के। तो आप यहाँ डेल्टा जी नॉट जो आपका निकल कर आएगा वो minus forty six point three two kilo joule पर मोल आएगा बच्चों, ध्यान देना किलो जूल लिखा है मैंने, ये आएगा आपका डेल्टा जी नॉट. अभी तो डेल्टा जी नॉट निकला है बच्चों, अभी तो कहानी शुरू हुई है, ठीक है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। चलिए तो डेल्टा जी नॉट निकला है बच्चों अभी तो, अब डेल्टा एस नॉट भी निकाल लेते हैं, दोनों निकल जाएंगे तो टेम्परेचर निकल जाएगा, अरे वो डेल्टा एच नॉट निकल जाएगा, हाँ है ना, टी डेल्टा एस नॉट की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। चलिए तो आगे आते हैं बच्चों, तो चलिए देखिए T into delta S naught की वैल्यू को कैलकुलेट करना है, इसकी वैल्यू को कैलकुलेट करना है। चलिए देखिए आपको बताते हैं, तो डेल्टा एस नॉट या डेल्टा एस का अगर फॉर्मूले की बात करें तो ई की टर्म में वो कैसे लिखा जाता है, इस तरीके से N F into partial E cell upon partial T at constant P. अरे बच्चों ये तो दिया है, एफ भी पता है, एन भी पता है, हाँ या ना, और टी से मल्टीप्लाई कर दें दोनों तरफ तो अपना काम हो जाएगा, अपना काम हो जाएगा। तो चलिए टी डेल्टा एस नॉट की वैल्यू निकाल लीजिए, एन की वैल्यू दो है, फेराडे नौ छः पाँच जीरो जीरो है, और partial E by partial T at constant P की वैल्यू बच्चों दी है। चलिए देख लेते हैं क्या दी है, वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फोर। चलिए देखिए वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फोर ये दिया है बच्चों। टेम्परेचर क्या दिया है, to ninety eight kelvin temperature दिया है, टेम्परेचर सही से कर लेना, ठीक। इसकी वैल्यू को अगर आप कैलकुलेट कर लेंगे तो टी डेल्टा एस नॉट की वैल्यू जो आएगी किलोजूल पर मोल में आएगी, वो क्या आएगी, माइनस के, ठीक है, ठीक है, इसकी जो वैल्यू आएगी बच्चों एट पॉइंट प्लस की ही आएगी, eight point six three kilo joule per mole आएगी। अरे क्लियर है बच्चों, देख लो कैलकुलेट कर लेना। टी डेल्टा एस नॉट आ गया, डेल्टा जी नॉट भी आ गया, डेल्टा जी नॉट भी आ गया, यहाँ लिख देते हैं डेल्टा जी नॉट क्या था, minus forty two point three two है ना, minus forty six point three two था, ठीक है, देख लेना, चेक कर लेना, किलो जूल पर मोल था। ये दोनों वैल्यू आ गई बच्चों। अब डेल्टा एच नॉट निकल जाएगा। चलिए देखिए डेल्टा जी नॉट क्या था, ये था minus forty point three two kilo joule per mole ही है दोनों। डेल्टा एच नॉट यहाँ पर minus T delta S naught की वैल्यू तो वो रख देंगे यहाँ पर, तो minus forty six point three two और प्लस में आ जाएगी वो वैल्यू बच्चों eight point six three equal to delta H naught. तो डेल्टा एच नॉट की वैल्यू को बच्चों सॉल्व कर लोगे तो minus thirty seven point seven किलो जूल पर मोल आपको देखने को मिल जाएगा। अरे क्लियर है बच्चों, देख लो। इस तरीके से आपके क्वेश्चंस बन रहे हैं, ठीक है। कैलकुलेटर वहाँ अवेलेबल होता है, ठीक है, कैलकुलेटर वहाँ अवेलेबल होता है, आपको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, बिना कैलकुलेशन के क्वेश्चन नहीं होंगे। चलिए बच्चों शेयर कर दीजिए सेशन को, चलिए जल्दी से शेयर कर दीजिए सेशन को, मज़ा आ रहा है बहुत, और अच्छे अच्छे क्वेश्चन अभी GATE के। चलिए ठीक है, तो माइनस थर्टी सेवन पॉइंट सेवन के आसपास आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए, तो इसके लिए आंसर मैं लिख देता हूँ माइनस थर्टी सेवन पॉइंट सेवन के आसपास आपका आंसर आ जाएगा। वन डेसिमल प्लेस राउंड पूछा था, बिल्कुल सही है। टू डेसिमल पूछा है बच्चों, लगा दीजिए, ठीक है, thirty seven point seven one लगा दीजिए, जो भी है कोई दिक्कत नहीं है, रेंज आपको अच्छी खासी दी थी, ठीक है। चलिए आगे चलें। चलिए तो इस तरीके से आपका सिक्सटीन्थ क्वेश्चन भी हो गया। चलिए बच्चों, यह भी एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है अपने आप में। नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट आपके कंपाउंड का दिया है एक्स, जो कि 350 केल्विन है, ठीक है। हीट ऑफ वेपराइजेशन जो है आपको दिया है delta H 30 kilo joule per mole, okay. The pressure required to boil X at 300 kelvin, 300 kelvin पर बच्चों आपका टॉर में कितना प्रेशर लगेगा, ठीक है, ये आपसे पूछ रहा है। तो क्वेश्चन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, सीधा फॉर्मूला है। क्या है फॉर्मूला? सीधा फॉर्मूला ये है कि आप इस क्वेश्चन में सीधे क्या लगाइए, Clausius Clapeyron equation. Clausius Clapeyron equation जो है बच्चों वो बताती है कि किस तरीके से वेपर प्रेशर का वेरिएशन हो रहा होता है या बॉइलिंग पॉइंट का वेरिएशन हो रहा होता है, किसके साथ, टेम्परेचर वेरिएशन के साथ, टेम्परेचर चेंज के साथ, ठीक है। तो वही रिलेशन यहाँ पर हम डायरेक्ट यूज़ करने वाले हैं, उससे अपना क्वेश्चन डायरेक्ट हो जाएगा। चलिए तो लगा देते हैं। चलिए तो देखिए क्या है क्लॉसियस क्लैपियॉन इक्वेशन बच्चों, तो आप लगा दीजिए, ध्यान से लगाना। तो एल एन के अंदर P two by P one is equal to delta vaporization H upon R, ठीक है बच्चों, यहाँ पर लगा दीजिए ध्यान से T two minus T one upon T one into T two, ठीक है। कई लोग वन अपॉन की फॉर्म में भी याद रखते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे वैसे करिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए तो normal boiling point of a compound is three hundred forty fifty kelvin, ठीक है। इस तरीके से आपका ये पूरा क्वेश्चन है। तो चलिए तो आगे देखते हैं बच्चों। तो पहले तो वो बॉयल हो रहा था बच्चों, ठीक है, जब पहले आपका बॉयल हो रहा था नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट उसका 350 केल्विन है, तो यहाँ पर आप सॉल्व कर लीजिए जरा। चलिए तो P2 बच्चों, P2 आपको नहीं पता है, सेकंड प्रेशर आपको नहीं पता है, तो P2 आपको निकालना है। P1 जो है आपका बच्चों 760 टॉर है, ठीक है, टॉर है, ये टॉर है।
डेल्टा एच वेपराइजेशन की वैल्यू रख दीजिए, तो डेल्टा एच वेपराइजेशन की जो वैल्यू है बच्चों थर्टी किलो जूल पर मोल, तो किलो जूल नहीं जूल रख दीजिए, तो थर्टी इंटू टेन की power three joule per mole. R की वैल्यू रख दीजिए eight point three one four joule per kelvin per mole, unit के साथ रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। T one T two into minus T one, इसको सॉल्व कर दीजिए तो थ्री फिफ्टी माइनस थ्री हंड्रेड, ठीक है, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, माइनस फिफ्टी अपॉन कहाँ गया कहाँ गया, ठीक है, minus fifty upon three hundred into three fifty, इस तरीके से आपका यहाँ पर पूरा आंसर आ जाने वाला है। ठीक है बच्चों, एक बार इसको चेक कर लेता हूँ मैं। हम्म, ठीक है बच्चों, तो यही आपकी कैलकुलेशन है बच्चों। तो यहाँ से इसकी केल्विन यूनिट आएगी नीचे बचेगी, तो इसको बच्चों पूरा सॉल्व कर लेना। तो यहाँ से आपका P2 का वैल्यू जो निकल कर आएगा one twenty, one thirty six point three two कुछ आएगा, जो कि किस में आएगा बच्चों, टॉर में आएगा। तो इस तरीके से ये आपका क्वेश्चन था। अरे क्लियर है बच्चों, ठीक है, ओके। ये किस टॉपिक से था जी? ये बच्चों आपका क्लॉसियस क्लैपियन की बात करें, सॉल्यूशन चैप्टर लिक्विड स्टेट से था, ठीक है। चलिए चलिए बच्चों कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। चलिए बच्चों इस तरीके से आपके पास ये भी एक क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन है, इसको भी जरा देखते हैं। बाई मॉलिकुलर गैस फेस रिएक्शन दिया है आपको, प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर की वैल्यू दी है, ठीक है। चलिए प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर की वैल्यू दी है, स्टैंडर्ड एंट्रोपी ऑफ एक्टिवेशन आपको निकालना है, ठीक, स्टैंडर्ड एंट्रोपी ऑफ एक्टिवेशन आपको निकालना है। चलिए एंट्रोपी निकालना है, कहने का मतलब ये है, ठीक, जूल पर केल्विन पर मोल में राउंड ऑफ करना है डेसिमल पॉइंट्स में। तो यहाँ बच्चों आपका जो क्वेश्चन है मैं आपको बता देता हूँ, P प्लस Q से आपकी रिएक्शन जा रही है R में, है ना, और रिएक्शन बोला है बच्चों bi molecular reaction, bi molecular reaction है बच्चों, इसका मतलब है आपका जो मॉलिकुलरिटी है, मॉलिकुलरिटी की बात करें तो वो दो है, मॉलिकुलरिटी की बात करें तो दो है, तो डेल्टा एन जी डैगर जो है अपना बच्चों, वो डेल्टा एन जी डैगर जो है वो निकल जाने वाला है टू, ठीक है। और इसके लिए बच्चों एक इक्वेशन होती है जो कि लिक्विड और सॉलिड स्टेट के लिए भी काम करती है, रेट कांस्टेंट और टेम्परेचर के वेरिएशन के लिए होती है, उसका नाम होता है एराइंग इक्वेशन। उसका नाम होता है बच्चों एराइंग इक्वेशन। और वो इक्वेशन क्या होती है जरा उसको देख लेते हैं। तो वो इक्वेशन होती है आपकी A is equal to K B T upon H E की power one minus delta N G dagger, ठीक है, इनटू यहाँ पर बच्चों आता है ई की power delta S by R. तो ये होता है बच्चों, बस आपको यहाँ पे सारी वैल्यूज पुट कर देनी है, आपका आंसर कैलकुलेट आ जाएगा। ए की वैल्यू रख दीजिए, देखिए टेन की पावर थर्टीन, क्लियर है? के बी की वैल्यू रख दीजिए, तो के बी की वैल्यू आ जाएगी one point three eight into ten की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री। टेम्परेचर की वैल्यू रख दीजिए, तो टेम्परेचर यहाँ पर, यहाँ पर टेम्परेचर बच्चों चलिए देख लेते हैं, ठीक है। स्टैंडर्ड कंडीशन, हाँ 25 डिग्री सेल्सियस दिया है बच्चों, दिख भी नहीं रहा है यहाँ पे, 298 केल्विन है। चलिए 298 केल्विन है। एच की वैल्यू को रख दीजिए, तो एच की वैल्यू आपको दी है six point six two into ten की पावर माइनस थर्टी फोर। यहाँ पे यूनिट का कोई खेल नहीं ज़्यादा, ठीक। और ये आपका के बी टी बाई एच हो गया, और ई की पावर बच्चों यहाँ पर ये टू बन जाने वाला है, क्योंकि डेल्टा जी आपका जो आया है, देखिए क्या आया है, वो टू आया है निकल के, तो यहाँ पे one minus delta N G करके आप निकालेंगे तो ये आपका निकल जाएगा, तो ये आपका यहाँ ई की पावर टू आएगा, ठीक है। चलिए तो इसके आगे चलते हैं, ठीक। तो यहाँ ई की पावर डेल्टा एन जी आपका आता है और डेल्टा एस बाय आर, ठीक है बच्चों। तो ये सॉरी डेल्टा एन जी यहाँ पर जो आएगा वो वन माइनस मॉलिकुलरिटी आता है, सॉरी यहाँ पर वन माइनस मॉलिकुलरिटी आता है, तो वन माइनस टू यानी डेल्टा एन जी डैगर जो है माइनस वन आएगा, तो ये माइनस वन आएगा तो ये आपका टू आएगा, ठीक है। चलिए ई की power delta S, delta S ही आपको निकालना है, अगर आप ध्यान से देखें, यस डेल्टा एस आपको निकालना है, तो डेल्टा एस और आर की value eight point three one four, इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो डेल्टा एस जो आपका आएगा निकल के minus twelve point five seven आएगा। क्लियर है बच्चों? ठीक है, इस तरीके से ये क्वेश्चन है, थोड़ा लेंदी था, आपकी कैलकुलेशन करनी थी, ठीक। आपको एराइंग इक्वेशन याद होनी चाहिए, डेल्टा एन जी याद रखना, वन माइनस मोलिकुलरिटी करके आप निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन था। चले आगे देखें, चलिए शेयर कर दीजिए सेशन को बच्चों, लाइक कर दीजिए जल्दी से। चलिए आगे चलते हैं बच्चों, अभी बहुत क्वेश्चन बचे हैं हमारे। चलिए तो ये आपका कैरेक्टर टेबल डी एट का दिया हुआ है, यहाँ पर आपसे इस क्वेश्चन की वैल्यूज़ पूछी हैं, A plus B plus C plus D plus E plus F plus G plus H plus I plus K, ये निकाल दीजिए बच्चों। तो देखिए इसके लिए छोटी चीज़ें याद रखिए, कुछ कुछ बातें याद रखिए, उससे आपके क्वेश्चन हो जाएंगे। चलिए क्या है याद रखना, देखिए ये जो कैरेक्टर टेबल दिया है इस ई के लिए ध्यान से सुनना, इस ई के लिए अगर आपके ए हो या बी हो तो उनकी वैल्यू तो वन रहेगी, और अगर ई है तो उनके लिए टू रहेगी। चलिए बता देते हैं, फिर से देख लीजिए। अगर आपके पास इस ई के लिए वैल्यूज़ ए हो या बी हो तब तो दोनों के लिए वैल्यू बच्चों वन रहेगी, और अगर इस ई के लिए बच्चों ई की बात करेंगे तो वहाँ पर वैल्यू टू रहेगी। तो इसका मतलब ये सारी वैल्यूज़ तो आपको मिल गई, ये वन हो गया, ये वन हो गया, ये वन हो गया, ये आपका ठीक है, ये भी वन हो गया, ये टू हो गया, ये टू हो गया, ये टू हो गया, ठीक। मतलब ये सारी वैल्यूज़ तो बच्चों आपको मिल चुकी है। तो अगर आप अपना आंसर देखेंगे two plus two plus two, ठीक है, ये सारे को ऐड कर देंगे तो आपको A plus B plus C और D plus E plus F plus G, ये तो आपको मिल गया है बच्चों अगर ध्यान से देखेंगे तो।
अरे हाँ या ना, ये तो आपको मिल चुका है क्या, नाइन मिल चुका है। देखिए two plus two four, four plus two six और फोर टेन, तो ये आपको तो टेन मिल चुका है, ये आपको मिल चुका है। देखिए two plus two four, four plus two six, seven eight nine ten, ये वैल्यू आपको मिल चुकी है टेन। आपको बस ये H plus I plus J plus K इनकी वैल्यू को फाइंड करना है। तो इनकी वैल्यू को कैसे फाइंड किया जा सकता है, ये है इंपॉर्टेंट पॉइंट। चलिए तो देखिए इसकी वैल्यूज़ को कैसे फाइंड किया जा सकता है, जरा उसको समझते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक ट्रिक है बच्चों, आपको याद होना चाहिए कि अगर हम इनमें किसी भी दो के कोफिशिएंट की मल्टीप्लाई करते हैं और उनका सम करते हैं तो वन आता है। चलिए समझ लीजिए, फिर से समझ लीजिए। देखिए इसमें पहली रो को ले रहे हैं और दूसरी रो को ले रहे हैं, ध्यान से देखिए पहली रो और दूसरी रो के कोफिशिएंट को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, लेकिन याद रखना है जो ऊपर जो कोफिशिएंट है ऑपरेटर्स के उनको भी आपको ध्यान में रखना है, उनको भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, उनको भी आपको ध्यान में रखना है। चलिए तो यहाँ पर इनकी मल्टीप्लाई करेंगे one into one, one into one, one into one, one into one, one into one और वन इंटू एच और इंटू ए। और साथ ही साथ बच्चों इनकी मल्टीप्लाई इनसे भी करते जानी है, इनकी मल्टीप्लाई इनसे भी करते जानी है और उन सबका सम जो आएगा वो वन आएगा। चलिए तो अब देखिए, चलिए उनका सम जो आएगा जीरो आएगा, उनका सम क्या आएगा, जीरो आएगा, वन नहीं, सॉरी गलती बोला, जीरो आएगा, ठीक। चलिए तो करते हैं जरा, तो मल्टीप्लाई कीजिए तो one into one into one, ठीक है, पहला one into one into one, इसी तरह से two into one into one, ठीक। चलिए two into one into one, इसी तरीके से बच्चों two into one into one, अब डायरेक्ट लिखते हैं टू, ठीक है। चलिए two into one into one two, यानी एक दो तीन बार टू आ चुका है। चलिए आगे चलिए, आगे चलिए, one into one into one one, ठीक, four into one into H four H, clear हुआ बच्चों। Four into four into four I, मतलब four into one into I four I, अरे क्लियर हुआ, देख लो, इक्वल टू समेशन जीरो, ठीक है बच्चों, समेशन जीरो। तो यहाँ से आप देखिए कैलकुलेशन कीजिए जरा ध्यान से। चलिए मैं करके दिखाता हूँ। ये तो बच्चों वन आ गया, ठीक, two plus two plus two six, और ये वन सेवन और ये वन एट, है ना। तो फोर एच प्लस आई की वैल्यू आ गई माइनस एट, यानी एच प्लस आई की वैल्यू माइनस टू आ गई। चलिए तो यानी एच प्लस आई की वैल्यू आ गई है बच्चों, ध्यान से देखिए, एच प्लस आई की वैल्यूज तो आ गई है अपने पास, हाँ या ना, देख लीजिए एच प्लस आई की वैल्यूज तो हमारे पास आ चुकी हैं, क्या कहते हो, सही कह रहा हूँ कि नहीं, माइनस टू, देखिए है ना, तो यानी एच प्लस आई की वैल्यू भी आ गई है माइनस टू। अब बस बच्चों जे प्लस के की वैल्यू निकालनी है, क्या करें, जे प्लस के के लिए भी बच्चों जहाँ जे है और के है उन दोनों रो के आपस में मल्टीप्लाई करके निकाल लो ना। देखो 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 समझा दें, लॉजिक समझो बच्चों, मजा आएगा।
देखो जे वाली रो है ये आपके पास, अरे हाँ, और के वाली रो है आपके पास ये, इन दोनों को रो को भी मल्टीप्लाई करके आप सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन वहाँ से फिर जे आपका कैंसिल हो जाएगा तो आपका नहीं निकल पाएगा, लेकिन के की वैल्यू आ जाएगी। चलिए वैसे करके के की वैल्यू निकाल लीजिए, तब भी आपका आंसर सॉल्व हो जाएगा। चलिए फिर के आ जाएगा, फिर जे निकलेगा, फिर आपका जो आंसर आएगा वो फाइनल आएगा। चलिए तो कर लेते हैं ज़रा जल्दी से, इसको भी कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तो अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान देंगे, अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान देंगे। देखिए तो जे और के के लिए क्या करना है, देखिए ये कोफिशिएंट है, ध्यान दीजिए, one minus one one minus one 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 और जे, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पर जो हम कोई भी रिएक्शन ले सकते हैं, नीचे वाली भी या आप ऊपर वाली जस्ट यही रिएक्शन ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए यही ले लीजिए, यहाँ से पहले जे ही निकाल लेते हैं, यहाँ से पहले बच्चों जे ही निकाल लेते हैं, इनकी कर दीजिए आपस में मल्टीप्लाई, और इनको भी ध्यान रखना, इनको भी ध्यान रखना, अरे क्लियर, इनको भी ध्यान रखना, ठीक है। चलिए तो one into one into one final बनाते हैं। देखिए one into one into one, तो यहाँ पर आपका फाइनल बनेगा वन, अरे क्लियर, ठीक। Two into minus one into minus one आपका बन जाएगा टू प्लस का, क्लियर है। और यहाँ पर देखिए two into one into one into one, two बन जाएगा। फिर यहाँ पर two into minus one minus one one और फिर से टू बन जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए one into one into one into one, फिर से वन बन जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए one into one into one one, clear है। फिर यहाँ पर फोर माइनस फोर और यहाँ पर बच्चों फोर जी जीरो, इसको कैलकुलेट करो तो ये आपका हो जाएगा कैंसिल, और थ्री प्लस फोर और उधर जाके जे आपका माइनस वन आ जाएगा बच्चों, जे की वैल्यू बच्चों माइनस वन आ जाएगी, जे की वैल्यू माइनस वन आपकी आ जाने वाली है। तो जे की वैल्यू तो बच्चों माइनस वन आपकी आ गई है और उसकी वैल्यू माइनस टू आ गई है। अब के की वैल्यू को बस आपको कैलकुलेट करना है बच्चों, के की वैल्यू को कैलकुलेट करना है और उससे आपका सवाल हो जाएगा, ठीक है। के की वैल्यू बच्चों आप कैलकुलेट कर सकते हैं, सेम इसी मेथड से कैलकुलेट कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, आपका जो के निकल के आएगा मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। आपका जो के की वैल्यू आएगा बच्चों टू निकल कर आएगा। तो इससे जो आपका फाइनल आंसर आएगा A plus B plus C plus D plus E F जो भी है उसका आंसर क्या आएगा, नाइन आएगा। उसका आंसर क्या आएगा, नाइन आएगा। अरे क्लियर है बच्चों, चलिए आगे चलें।
चलिए, तो ये भी आपके सामने एक छोटा क्वेश्चन है, मज़ेदार क्वेश्चन है, इसको भी कर लेते हैं ज़रा ध्यान से देखिए। तो ये आपको दिया है बच्चों, आपसे ये दिया है alpha S X operator S Y operator minus S Y operator S X operator, ठीक है, और ये अल्फ़ा इस तरीके से iota H cross square alpha, oh sorry A, ठीक है, ये दिया है बच्चों आपको। ये अगर आप ध्यान से देख पा रहे हैं कम्यूटेटर बन चुका है alpha S X S Y का कम्यूटेटर ना, और ये अल्फ़ा, ठीक है, और ये आपका अल्फ़ा बन चुका है इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन आयोटा, ठीक है। अब इसकी वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है, तो ये वैल्यू बच्चों कैसे कैलकुलेट होगी ध्यान से देखिए। तो ये वैल्यू जो कैलकुलेट होगी आपकी वो इस तरीके से कैलकुलेट करी जा सकती है, ध्यान से देखिए अल्फ़ा, ठीक है, इसका जो कम्यूटेटर सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा आयोटा एच क्रॉस, ध्यान से देखिए iota H cross S Z है ना, और ये आपका इस तरीके से आएगा यहाँ पे अल्फ़ा, ठीक है, इस तरीके से ये आपका बनने वाला है, क्लियर है, इस तरीके से ये आपका बनने वाला है। आयोटा एच क्रॉस को कॉमन ले लेंगे, आयोटा एच क्रॉस को कॉमन ले लेंगे तो आपका बचेगा अल्फ़ा एस जेड अल्फ़ा इस तरीके से। और यहाँ पे स्पिन अप की बात करें तो एस जेड अल्फ़ा की वैल्यू जो आएगी आयोटा एच क्रॉस अल्फ़ा आएगी, है ना, तो एच क्रॉस बाय टू, यानी दो स्पिन हो सकती है, प्लस हाफ माइनस हाफ, तो इसका प्लस एच बाय टू आता है या minus H cross by two आएगा। यहाँ पर देखिए ध्यान से सुनिए, यहाँ पर बोला है क्या, स्पिन अप आइगन फंक्शन बोला है, मतलब plus H cross by two आने वाला है इसका आंसर, यानी यहाँ से तो आपको समझ में आ गया होगा ये एच क्रॉस बाय, ठीक है, इस तरीके से आपका आंसर यहाँ पर plus iota H cross by two आएगा। और इसको अगर मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आपका आंसर यहाँ पर बच्चों, ठीक है बच्चों, तो सॉरी यहाँ पर ये आयोटा नहीं आता है, कहीं भी आयोटा नहीं है, ठीक है, कहीं भी आपका आयोटा नहीं है, ये इस तरीके से आपका बचेगा, ठीक। चलिए, तो ये आपका आयोटा है, तो यहाँ पर इस तरीके से आयोटा एच क्रॉस ये रहेगा, sorry iota H cross square by two आपका आएगा। तो आपका यहाँ पर ये जो इसके साथ मल्टीप्लाई में है वन बाय टू, वही आपकी ए की वैल्यू है, मतलब जीरो पॉइंट फाइव। तो इसका जो करेक्ट आंसर बच्चों आपको मिलने वाला है वो आपको जीरो पॉइंट फाइव मिलेगा, वो आपको जीरो पॉइंट फाइव मिलने वाला है, ठीक है। चलिए शेयर कर दीजिए।
चलिए बच्चों, ठीक है, इस तरीके से आप लोग इसको कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। चलिए बच्चों ट्वेंटी वन क्वेश्चन पे अगर हम बात करें तो इसका डायरेक्ट एक मेथड है, वो आप याद रख सकते हैं। क्या मेथड है, इसमें आप जो ट्रिक है वो ऐसे लगा सकते हैं। देखिए area under the curve, area under curve upon, direct लगा सकते हैं मेथड बच्चों, लेंथ ऑफ बॉक्स। ये मेथड बहुत ही सिंपल है, इस क्वेश्चन के लिए लगा सकते हैं आप यहाँ पर लेंथ ऑफ बॉक्स। तो यहाँ पर जो लेंथ ऑफ बॉक्स तो बच्चों आपको पता ही है, तो ये जो आपका निकल के आएगा बच्चों ये पोटेंशियल आएगा पर्टर्ब्ड, ठीक है, ये आपका पोटेंशियल निकल कर यहाँ पर आएगा। फर्स्ट ऑर्डर एनर्जी की करेक्शन के लिए जो पोटेंशियल है इस तरह से आएगा। और अगर बात करें यहाँ पर इस तरीके से बॉक्स की लेंथ की, तो इसका ग्राफ का जो एरिया, जो ग्राफ आएगा बच्चों देखो कैसा आएगा, देखो ध्यान से देखो, जो ग्राफ आएगा वो ऐसा आता है, सिमेट्रिकल आता है इस तरीके से, ठीक है। तो इसका एरिया अगर बात करेंगे तो ये नेगेटिव एरिया और ये पॉजिटिव एरिया, बॉक्स लेंथ जीरो से ए, तो ये जो एरिया है बच्चों यहाँ पर वो जीरो आता है। और एरिया जीरो आने की वजह से अगर आप इस क्वेश्चन के लिए इस पर्टिकुलर ग्राफ, इस पर्टिकुलर के लिए अगर आप करते हैं, इस पर्टिकुलर के लिए आप ये मेथड लगाएंगे तो आपका पर्टर्ब्ड एनर्जी जीरो आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए सी ई वी आपको दिया है, मतलब आप समझ जाइए यहाँ पर कुछ भी हो बच्चों ये क्या आएगा, जीरो ही आने वाला है मल्टीप्लाई होकर। क्लियर है, इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर यहाँ पे जीरो निकल कर आएगा। तो ये एक बहुत ही सिंपल तरीका था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों अपना। चलिए तो इस तरीके से बच्चों अपने पास ये भी एक लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसको भी आप कर सकते हैं। टू डी हार्मोनिक ऑसिलेटर दिया है बच्चों, two D harmonic oscillator, angular frequencies आपको दी है। तो देखिए ओमेगा एक्स दिया है आपको, ठीक है, सिक्स पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर फोर्टीन रेडियन पर सेकेंड, ठीक। ओमेगा वाई दिया है आपको, तो ओमेगा वाई भी आप निकाल लीजिए, six point five divided by two यानी three point seven five into ten की पावर फोर्टीन रेडियन पर सेकेंड, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, वन रेडियन जो होता है बच्चों point one five nine second inverse होता है, तो ये यहाँ पर लगा दीजिएगा। ओमेगा आपके पास आ गया है एक्स और वाई का, क्लियर है। एंगुलर फ्रिक्वेंसी फिर सेकंड में आ जाएगी। चलिए अब वेवलेंथ पूछ रहा है बच्चों एक्स पोलराइज्ड लाइट की required to for the excitation of a particle from its ground state to the next allowed state. Ground state के लिए अगर बात करूं तो एन आपको वन है और नेक्स्ट अलाउड स्टेट के लिए बात करूं तो आपका ग्राउंड स्टेट यानी जीरो जीरो रहेगा क्योंकि टू डी बॉक्स की बात चल रही है, और नेक्स्ट अलाउड स्टेट या तो जीरो वन या तो वन जीरो, बात एक ही है, लगा देंगे। चलिए तो डेल्टा ई यहाँ कॉन्सेप्ट क्या है वो बता देते हैं। Delta E is equal to H mu, और आपका ई कैसे निकलेगा, E two minus E one is equals to H into C by lambda. तो आपसे देखा जाए तो यहाँ पर पूछा क्या गया है बच्चों, आपसे वेवलेंथ पूछा गया है, लैम्डा पूछा गया है आपको, ठीक है। E two minus E one कैसे निकलेगा, चलिए देखिए, आपको फॉर्मूला यहाँ ये लगाना है, ई टू, ई टू कैसे निकलेगा देखिए, टू प्लस हाफ, देखिए ध्यान से, सेकंड अलाउड स्टेट यानी जो फाइनल अलाउड स्टेट है उसको कैसे निकालेंगे, तो zero plus half H mu, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पर जो है आपका ओमेगा एक्स, ओमेगा एक्स लगा देना है और ओमेगा वाई लगा देना है, तो आपको थोड़ा ध्यान से करना है। तो आपको जो है सेकंड अलाउड हाईएस्ट स्टेट पर जाना है ना, तो यस बिल्कुल ठीक है, ठीक है, हाँ ठीक है। तो यहाँ पर वी एक्स रखना है बच्चों, ध्यान देना, ठीक है। और यहाँ पर आपका one plus one by two H mu Y, ठीक है। और ये म्यू एक्स और म्यू वाई जो आपने निकाले यहीं से आए हैं, सेकंड इनवर्स में निकाल लेना, क्लियर आराम से ध्यान से, ठीक। चलिए तो उसको कैलकुलेट कर लेना इस तरीके से। ई वन आ जाएगा बच्चों आपका, ई वन में दोनों ही जीरो रखे जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से ये आपका क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो म्यू एक्स और म्यू वाई की वैल्यू सही से निकाल लेना और आपका एच की वैल्यू भी रख देना, आपका वो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ से ई टू और ई वन आ जाएगा और वहाँ से डेल्टा ई आएगा और एच और सी की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो आपका जो फाइनल लैम्डा निकल कर आएगा बच्चों वो 2.9, ठीक है, 2.9 point nine into ten की पावर माइनस सिक्स मीटर आएगा। तो इस तरीके से बच्चों आपका आंसर 2.9 ये वाली चीज़ आपसे पूछी गई है। अरे क्लियर है बच्चों, तो आपका आंसर जो वन डेसिमल प्लेस तक आएगा वो 2.9 निकल कर आने वाला है। अरे क्लियर हुआ बच्चों, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों GATE में जितने भी क्वेश्चन आए थे 2019 के अंदर Physical Chemistry के सारे डिस्कस किए हैं विद स्टेप वाइज। ओके, चलिए बच्चों सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, थैंक यू बच्चों, हैप्पी लर्निंग। चलिए।